स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। हम लोग आज बात करने वाले हैं मुगलों के बारे में, यानी कि मुगल काल के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, इससे पहले जो हम लोग बात कर रहे थे उसमें आपने देखा था कि हमने किस तरीके से सल्तनत के बारे में बात किया था, <clears throat> सल्तनत के बारे में बात किया था और फिर विजयनगर साम्राज्य को भी देखा था, बहमनी साम्राज्य को भी देखा था और इस तरीके से जो मेडिएवल इंडिया का एक पार्ट है उसको हम लोगों ने समाप्त किया था और उससे चोल से लेकर के और फिर हम सल्तनत में आए थे और फिर बहमनी, विजयनगर, बहमनी तक आकर के हम चीज़ों को समेटने की कोशिश किए थे। इससे पहले वाले जो हमारा लेक्चर था, आज के हमारे लेक्चर में हम लोग मुगल पीरियड के बारे में बात करेंगे, इसके बारे में। चलिए शुरू करते हैं हम अपना लेक्चर मुगल पीरियड। देखिए, जैसा कि आपने पढ़ा था इससे पहले लोदी डायनेस्टी के बारे में। अच्छा, एक बात आप बताइए हमें पहले, क्या आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाते हैं कि नहीं लगाते हैं? आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाइए, अगर आप नहीं लगाएंगे तो फिर ये पढ़ने या पढ़ाने का मतलब नहीं रह जाएगा। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जब तक ना करेंगे तब तक आपका, आपके कॉन्फिडेंस नहीं अप होगा, इस बात को भी आप समझिए। और दूसरी बात यह कि आप चाहे किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी करते हो, किसी भी एग्जामिनेशन का क्वेश्चन का नेचर एक जैसा होता है, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिए। और दूसरी बात यह है कि हम जो आपको बताएंगे वो आप किसी भी एग्जामिनेशन में आप चले जाइए, सिर्फ जा कर के बैठ जाइए, अगर Babur से क्वेश्चन आएगा तो छूटेगा नहीं, अगर Akbar से क्वेश्चन आएगा तो छूटेगा नहीं, बस ऐसा है हमारा पढ़ाने का स्टाइल। तो इसको आप एक बार ध्यान रखिए। इसलिए मैं कहता हूं कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाइए, चाहे कहां से भी आप बिलोंग करते हो, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, किसी भी चीज़ का आप तैयारी करते हो, उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाइए, आपको दिख जाएगा कि क्वेश्चन बन रहा है कि क्वेश्चन नहीं बन रहा। और फिर आप कमेंट भी कीजिएगा, नहीं बनेगा क्वेश्चन तो आप दूसरे क्वेश्चन हमसे पूछिए इसको देखने के बाद, ठीक है। चलिए, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे मुगल वंश के बारे में, और हमने आपको उससे पहले लोदी के बारे में बताया था, जैसा कि हमने किया था कि लोदी डायनेस्टी, लोदी के बारे में जब हमने बताया था तो हमने कहा था कि इसका जो फाउंडर है वो बकलोल लोदी है, ये बात हमने बताया था। और फिर हमने ये कहा था कि इसके जो लास्ट रूलर है इब्राहिम लोदी, इस समय Babur का आक्रमण होता है, जो पानीपत के प्रथम युद्ध की बात वहां पे की गई थी। तो हम एक बार फिर से उसी बात को दोहराते हैं आपके सामने में। यहाँ पर देखिएगा, मुगल वंश के संस्थापक कौन है? Babur. Babur मुगल वंश के संस्थापक है और 1526 में मुगल डायनेस्टी की स्थापना हुई थी। दरअसल ये 1526 जो है ना, इस समय क्या हुआ था, इस समय पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी। पानीपत की प्रथम लड़ाई, फर्स्ट जो वॉर है पानीपत का वो हुआ था। और पानीपत के प्रथम लड़ाई इब्राहिम लोदी और Babur के बीच में हुआ था, जिसमें Babur विजय हुआ था। इसमें Babur क्या हुआ था, जीत लिया था। कहते हैं कि इब्राहिम लोदी के पास, जो कि पूरे की पूरी एक किताबों वगैरह में जो अच्छे तरीके से मेंशन है, उसके बारे में हम जानकारी आपको दे रहे हैं, खास करके एनसीईआरटी वगैरह के बिहाफ से, ठीक है। तो कहते हैं कि इब्राहिम लोदी के पास एक लाख की सेना थी, एक लाख की सेना, और Babur के पास मात्र बारह हजार की सेना थी। और पानीपत की प्रथम युद्ध की बात बता रहे हैं, जो हरियाणा के पानीपत में लड़ा गया था।
और Babur इब्राहिम लोदी की सेना को हरा देता है। Babur इब्राहिम लोदी की सेना को हरा देता है। क्यों? तो उसके पीछे दो कारण मुख्य रूप से बताए जाते हैं, जो एग्जाम का क्वेश्चन भी बन जाता है वो दो कारण। तो उस दोनों कारण को हम यहाँ पे आपसे चर्चा करने वाले हैं। वो दो कारण कौन है जो एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं? तो पहला कारण, कारण किस बात का? Babur के जीतने का, Babur के जीतने का, ठीक है, जीतने का। और चूंकि ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है तो इसको थोड़ा ध्यान में रखेंगे। पहला कारण है Babur के जीतने का कि इसने तोप का सबसे पहले सबसे पहले प्रयोग किया। तो तोपों का प्रयोग किया, तोपों का प्रयोग, ठीक है। तो ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है कि सबसे पहले तोपों का प्रयोग किसने किया था, तो Babur ने किया था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में मैं सॉल्व करके आया हूं, आप भी एग्जाम में इसको दिख जाएगा, आपको एग्जाम का क्वेश्चन दिख जाएगा कि सबसे पहले तोपों का प्रयोग किसने किया था। ये एक बात ध्यान में रखिएगा, सबसे पहले तोपों का प्रयोग। इससे पहले तोप का प्रयोग किसी ने नहीं किया था। आ, आ, क्या बोलते हैं, लड़ाइयों में लड़ाई ट्रेडिशनल तरीके से चल रही थी, वो भाल भाले और तलवार और ढाल ढाल की लड़ाइयाँ थी और धनुष की लड़ाइयाँ थी, तोपों का प्रयोग नहीं था। एक दूसरा यहाँ पे, और इनका सबसे प्रमुख तोपची जो था ना वो मुस्तफ़ा था, मुस्तफ़ा बहुत प्रमुख जो तोपची था। और दूसरा जो इनका एक पैटर्न था लड़ने का वो इंपॉर्टेंट होता है, और पैटर्न का नाम है तुगलुमा पद्धति, तुगलुनुमा पद्धति, ठीक है, तुगलुनुमा पद्धति। ये इस पैटर्न से लड़ाई होते हैं। ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है जब हायर लेवल के एग्जामिनेशन आप देते हैं तो। दूसरे छोटे लेवल पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। चाहे आप रेलवे के किसी भी ग्रेड के एग्जामिनेशन दो, चाहे आप एसएससी के किसी भी लेवल का एग्जामिनेशन दो, चाहे आप स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन दो, आपके एग्जाम के क्वेश्चन दिखेंगे और जो मैं बताऊंगा वहां से क्वेश्चन आएंगे, जरूर आएंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। Previous year question paper solve कीजिए, बार बार कहता हूँ। चलिए, तो तुगलुनुमा पद्धति और तोपों का प्रयोग। अब ये तुगलुनुमा पद्धति क्या है, तो Babur ने क्या किया था कि अपने जो सैनिकों को है उसको बड़े तरीके से अरेंज कर दिया था। फिर जहां पर लड़ाई लड़ना था वहां पर पहले ही Babur पहुंच करके मुआयना करता है, खद्दों में अपने सैनिकों को रखता है, सैनिकों का लेयर बांट देता है। और चूंकि जो पहले से लड़ाई चल रही थी, जो ट्रेडिशनल लड़ाई था, वो क्या था कि आमने सामने है, जाकर के भिड़ जाओ लड़ जाओ, जो कि इब्राहिम लोदी के दिमाग में था। और चूंकि उसके पास एक लाख की सैनिक थी तो वो बहुत बहादुरी के साथ और बड़े ही विश्वास के साथ मैदान में गया था। लेकिन ये बड़े तरीके से लड़ रहा था, जिसको बोलते हैं टेक्निकली ये लड़ाई लड़ने की कोशिश कर रहा था कि हम एक ही चरण को पहले लेंगे, फिर चारों तरफ से मैदान को घेरने की कोशिश करेंगे, वार हम ऐसे करेंगे कि सैनिक तितर बितर हो जाए। तो ये जो इनका पद्धति था पूरा एकदम माइंडसेट चल रहा था चेस की तरह Babur का, और उस पद्धति के हिसाब से उन्होंने लड़ाई लड़ा और उसको हरा दिया। किसको? इब्राहिम लोदी को। तो इब्राहिम लोदी के इतने बड़े सैनिक को हराने के बाद Babur जो है ना बड़ा प्रसिद्ध हुआ, और चूंकि वो दिल्ली पे शासन कर लिया, यानी कि इब्राहिम लोदी की सत्ता खत्म हो गई और दिल्ली पे Babur आकर के शासन कर लेता है। अच्छा, Babur के शासन के बाद ऐसा नहीं है कि उसकी जो है ना शासन व्यवस्था में सब कुछ अच्छे से चलने लगा, नहीं, उसको आगे और भी हर्डल्स सामन का सामना करना पड़ेगा भारत में, जो कि हम आगे देखेंगे कि किन किन लड़ाइयों को लड़ता है Babur, ठीक है, अपने मरने से पहले। यानी कि आप जानते हैं कि वो 1530 में मर गया है, ये भी बात हमने यहाँ पे लिखा है कि 1530 में Babur मर गया है, लेकिन 26 से 30 के बीच में उन उसको जो लड़ाइयाँ लड़नी पड़ी है वो सारा लिस्ट हम आपको बताएंगे और उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो हमने पानीपत के प्रथम लड़ाई के बारे में बात कर दिया, किस तरीके से इब्राहिम लोदी के एक लाख के सैनिक को हराया था, और दो पद्धति हमने बताई, इस दोनों पद्धति को आप अपने कॉपी में लिख लीजिएगा। चलिए ठीक है, अब Babur के कुछ जीवन के बारे में बात करते हैं। देखिए Babur कहता था अपने आप को, अब देखो ये झूठ है कि सच है, मतलब ये ऐसा ही है कि चाचा विधायक है वाली बात नहीं सुनते हो कि चाचा विधायक है, मतलब अपने आप को किसी से जोड़ना, किसी बड़े वंश से जोड़ना, किसी बड़े लोगों से अपनी आ, क्या बोलते हैं रिलेशन को बनाना, ये या दोस्ती बनाना, ये जो एक परंपरा है ये आज का नहीं है, ये सदियों से चला रहा है और जो चला रहा है वही हम आ, आगे बढ़ाते हैं, कुछ नया नहीं है हमारे पास में। नया है हमारे पास व्हाट्सअप, फेसबुक, ये नया है बेवकूफ़ बनने के लिए, लेकिन फिर भी हम आगे बढ़ते हैं। तो Babur अपनी जो परंपरा है वो किस तरीके से जोड़ता है उसको देखो। Babur कहता है कि हम पिता के तरफ से तैमूर के वंशज हैं। तैमूर, आप तैमूर का नाम मैंने आपको पढ़ाया है पिछले वीडियो में, आप एक बार देख लीजिएगा। एक बहुत ही खूंखार अपराधी या बड़ा ही खूंखार आतंकवादी जैसा ही था, आप समझ लीजिए। जब आक्रमण करता है तो पूरा शहर को जो है ना नष्ट नाबूद कर देता है, ऐसा है तैमूर। तो तैमूर का अब पिता की तरफ से कहता है कि हम तैमूर के वंशज हैं और माता की तरफ से चंगेज खां। मैंने कहा था कि मंगबर्नी को हम मतलब पीछा करते हुए भारत तक पहुंच जाता है चंगेज खां, जो मंगोलिया के रहने वाले थे, ठीक है, चंगेज खां। तो ये भी उसी उतना ही क्रूर है जितना कि तैमूर क्रूर है। तो चंगेज खां पहले है और तैमूर बाद में है, ठीक है, तैमूर बाद में है, चंगेज खां पहले है। तो पिता वो कहता है, Babur कहता है कि हम चंगेज खां के वंशज हैं माता के तरफ से और तैमूर के वंशज हैं पिता के तरफ से, मतलब कि दो महान वंशज के हम जो है ना पैदाइश हैं, दो महान वंशज के हम लोग हैं, ऐसा Babur अपने आप को कहता है, अपने बाबरनामा में भी कहता है जो उनका किताब है, और लोगों के सामने भी इस बात को रखता है, ठीक है। तो ये बात आपने समझ में आ गया कि तैमूर पिता की तरफ से वो तैमूर है और माता की तरफ से चंगेज खां है। दूसरा पॉइंट Babur के बारे में क्या है कि उसके पिता को जब वो फरगना का रहने वाला था, फरगना अफगानिस्तान में फरगना का रहने वाला था, और वहाँ पे उसके पिता का लड़ाई होता है उसके चाचा के साथ, और फिर उसके पिता को रिप्लेस कर दिया जाता है, गद्दी से मार भी दिया जाता है। तो फिर वहाँ से भाग भाग करके और उसके पिता या उसके जो वो खुद है वो भटकते रहता है छोटे मोटे सैनिकों को लेकर के, और छोटी मोटी जगहों पे हमला वमला करके अपना जंगलों वंगलों में किसी तरीके से जीवन जीता है। और भारत की तरफ भी वो कई बार ही हमला करता है, धन के लिए, खाने के लिए, पैसे के लिए, घोड़े के लिए, जो भी है उस हिसाब से वो हमला करता है। लेकिन फाइनली उसका पैटर्न ये है कि हमको भारत को जीतना है, क्योंकि भारत एक इम्पॉर्टेंट जगह है जहाँ पे अगर हमारी सत्ता काबिज हो जाती है तो फिर हम वहाँ पे अच्छे तरीके से शासन कर पाएंगे और फिर बड़ा मतलब एक विशाल साम्राज्य बना सकते हैं। ये सारी ख्यालात उसके मन में चल रही थी। और चूंकि वहाँ फरगना से वो क्या हो गया था, बेदखल हो गया था फरगना से, तो अब उसको बार बार कोशिश भी कर रहा था फरगना जाने का, लेकिन वहाँ पे उसकी कुछ सफलता मिल नहीं पा रही थी फरगना में। तो वो अपनी सफलता को भारत की तरफ देखने की कोशिश करता है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फाइनली कितने बार छोटे मोटे झड़पों के बाद फाइनली सफलता पानीपत की लड़ाई में उसको मिल ही जाती है और गद्दी पर बैठ जाता है। जब पानीपत की लड़ाई के बाद वो गद्दी पे बैठता है, दिल्ली की गद्दी पे, तो बहुत ज़्यादा धन की प्राप्ति होती है, बहुत ज़्यादा उसको धन दिखाई पड़ता है। मतलब इतना ज़्यादा पैसा और इतनी ज़्यादा संपत्ति उसको मिलता है कि वो एक एक अनाउंसमेंट करता है कि अब हमें फरगना की गरीबी नहीं चाहिए, मतलब ये कि अब हम वापस नहीं जाएंगे। जबकि Babur के कुछ सरदार वापस जाना चाहते थे, ये भी बात सच है जो इतिहासकारों ने लिखा है कि Babur के कुछ सरदार वापस जाना चाहते हैं, लेकिन Babur चूंकि जाना नहीं चाहता है क्योंकि उसने फरगना की गरीबी देखा है या उस संघर्ष के दिनों को देखा है, तो यहाँ पर जो असीम धन उसको प्राप्त हुआ है उस असीम धन को वो छोड़ना नहीं चाहता है, वो भारत को छोड़ना नहीं चाहता है। ये Babur के अनाउंसमेंट उनके किताबों में भी दिख जाता है और फिर वो अपने दरबार में भी जो अनाउंसमेंट करते हैं वो दिख जाता है। ठीक है, चलिए, तो ये यहाँ तक बात हमने कर लिया। अब अगली बात यह है कि Babur होशियार था, पढ़ा लिखा था, Babur पढ़ा लिखा था और इसने अपनी एक आत्मकथा लिखा, नाम था तुजुके बाबरी। आत्मकथा लिखा, नाम क्या था? तुजुके बाबरी। टर्की में इसने अपनी आत्मकथा लिखा और इसको फारसी भाषा में बाबरनामा के नाम से अनुवादित किया अब्दुल रहीम खान खाना ने। अब्दुल रहीम खान खाना ने फारसी भाषा में बाबरनामा के नाम से क्या किया, अनुवादित किया। किसे? तुजुके बाबरी को। इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि Babur का यह आत्मकथा है तुजुके बाबरी, ठीक है, टर्की में लिखा था। देखिए ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बनता है कि कौन ऐसा मुगल शासक है जिसने अपनी आत्मकथा लिखा, तो Babur एक मुगल शासक है जिसने अपनी आत्मकथा लिखा और जहांगीर एक मुगल शासक है जिसने अपनी आत्मकथा लिखा, तुजुके जहांगीरी। उसके बाद और कोई भी ऐसा शासक नहीं है मुगल वंश में जिसने अपनी आत्मकथा लिखा। मुगल वंश के शासकों की बात कर रहे हैं, दो है, Babur और जहांगीर। चलो ठीक है, हम जहांगीर आएगा तो उसके बारे में बात कर लेंगे। तो अब्दुल रहीम खान खाना ने किस भाषा में अनुवादित किया? खान खाना ने फारसी भाषा में। किस नाम से? बाबरनामा नाम से। ओरिजिनली इसका नाम क्या है? तुजुके बाबरी। किस भाषा में था? टर्की भाषा में। ये सारा क्वेश्चन एग्जाम में आया है, तो आप एक बार previous year question paper solve कर लेंगे ना, तो ये सारा क्वेश्चन आपको दिख जाएगा, सारा क्वेश्चन आपको दिख जाएगा। बड़े ध्यान से, बड़े गौर से आप चीजों को पढ़िएगा, ठीक है। चलिए, Babur की मृत्यु 1530 में होती है। हम पहले ही मृत्यु कर दिए उनके अभियान से पहले, लेकिन एक बार देख लीजिए कि Babur की मृत्यु 1530 में होती है। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है बेटा, परेशान नहीं होना, ठीक है।
1930 में होती है और Babur को दफनाया जाता है आराम बाग में। कहाँ दफनाया जाता है? आराम बाग में Babur को दफनाया जाता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा, आराम बाग में आगरा के। और फिर बाद में इसको आ, मतलब ऐसा Babur का मानना था या उसका कहना था कि देखो भाई हमको हमारे देश में ही जाकर के दफनाना, हम मर जाए तो। तो चूंकि Babur की मृत्यु हो गई थी तो शुरुआत में तो उसको आगरा के आराम बाग में दफना दिया, फिर बाद में Babur को कहाँ दफनाया गया? काबुल में। तो काबुल में दफनाया गया, ये बात आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखिएगा, ये एग्जाम का क्वेश्चन आपका बना है, बनेगा आगे भी, ठीक है। चलिए, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे, ये Babur का, ये Babur है, ये उसका बाबरनामा है, एक पिक्चर है जो कि अब देखो उस समय क्या था, पेंटिंग वगैरह जो पेंटर पेंटिंग कर रहे थे उसके हिसाब से ही है हमारे पास में, और जो इंटरनेट पे उपलब्ध है उसी के हिसाब से हमने ये, तो ये Babur है, ठीक है, Babur है ये, और ये है आपका आराम बाग, ये आपका आराम बाग है जो पहले दफनाया गया था आगरा का, ठीक है, यहाँ पे लिखा है मैंने आगरा, तो आगरा का आराम बाग है। और ये है आपके काबुल में Babur का मकबरा, काबुल में, ठीक है, अफगानिस्तान के काबुल में ये Babur का मकबरा है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। ये दोनों आपको दिखाई दे रहा है कि पहले यहाँ दफनाया गया, उसके बाद फिर यहाँ दफनाया गया, ये है Babur, ठीक है। और ये है बाबरनामा, इसके हाथ में जो तुजुक बाबरी के नाम में तुर्की भाषा में लिखा गया था, अब्दुल रहीम खान खाना ने इसे बाबरनामा के नाम में पारसी भाषा में अनुवादित किया, Babur. चलिए, Babur का <clears throat> यहाँ पे मैंने लिखा कि सबसे पहले तोप का प्रयोग किया था, ये बात मैंने आपको बता दिया कि दो इंपॉर्टेंट थे इसके, और तुगलनुमा पद्धति, ये भी बात मैंने आपको बता दिया कि ये इसके लड़ाई के जीत का कारण था। तो ये दो बातें मैंने यहाँ भी लिखा है और वहाँ पर भी मैंने आपके साथ चर्चा कर लिया है, ठीक है। चलिए, Babur की लड़ाइयाँ, कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ता है Babur, और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाते हैं, इस वजह से आप यहाँ पे देखिएगा। Babur की लड़ाइयाँ सबसे पहले 1526 में पानीपत की प्रथम लड़ाई, उसके बाद देखते हैं 1527 में जो कि है खानवा, खानवा की लड़ाई, राणा सांगा। इस देखो ये लड़ाई बड़ा इंपॉर्टेंट है, जानते हो क्यों लड़ाई इंपॉर्टेंट है? सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि एक लड़ाई मैंने बताया था, मैं कुछ रिवीजन आपको करा दूं, बड़ा इंपॉर्टेंटली, बड़ा इंपॉर्टेंटली एक रिवीजन करा दूं कि द मोस्ट इंपॉर्टेंट वॉर, अगर आप बात क्वेश्चन पूछा जाए जो भारतीय इतिहास में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, तो जब अशोक की बात करते हैं तो उनका कलिंग की लड़ाई, क्योंकि अशोक का हृदय परिवर्तन हो गया था 261 बीसी में, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन, सॉरी 269 बीसी में तो वो गद्दी में बैठता है, 261 बीसी में। और उसके बाद यहाँ पे एक बात समझिएगा कि दूसरा जो है ना, तराइन के द्वितीय युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध जो होता है वो होता है आपके किसके किसके बीच में, पृथ्वीराज चौहान और गोरी के बीच में, जिसमें गोरी पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है। तो द्वितीय विश्व युद्ध किस लिए, सॉरी द्वितीय तराइन का द्वितीय युद्ध किस लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भारत में इस्लामी सत्ता की स्थापना होती है और यहाँ से फिर हम इस्लामी सत्ता को जो भारतीय है, जो आम जन है, वो भी महसूस करना शुरू कर देता है। वह उनके कार्य प्रणाली, उनके नीतियाँ, उनकी पहनावा, उनका जो भी सब कुछ महसूस करना शुरू हो जाता है। इससे पहले बस एक एक दूरी था, सुना जाता था, लेकिन एक एक डिफरेंस था दोनों के बीच में, ठीक है। अब यहाँ पे घुल मिल के रहने वाली बात होना शुरू हो जाता है तराइन के द्वितीय द्वितीय युद्ध के बाद। उसके बाद एक लड़ाई है पानीपत का प्रथम युद्ध, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर हार जाता तो हमारे देश में बाबर मुगल वंश का कोई अस्तित्व नहीं रहता, फिर वो वही सल्तनत काल में राजाएं बदलती रहती और फिर चीज़ें अलग तरीके से होता। लेकिन पानीपत के युद्ध जीतने के बाद बाबर जो है ना भारत में मुगल वंश की स्थापना करता है, तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे खानवा, चूंकि बाबर को लगता है और बाबर ने अपने बाबरनामा में इस बात को लेकर के जिक्र भी किया है तुजुके बाबरी में कि जो भारत में जो इम्पोर्टेंट राजा उसमें एक राणा सांगा का नाम उन्होंने जरूर लिया है, क्योंकि उनको पता था कि अगर राणा सांगा से हार गए तो फिर भारत से भागना पड़ेगा, तो राणा सांगा को हराना जरूरी है, राणा सांगा को। राणा सांगा है ना, और इन्हीं के प्रपौत्र थे आ, क्या बोलते हैं, राणा प्रताप, ठीक है। तो राणा सांगा को बाबर हराते हैं खानवा के लड़ाई में। राणा सांगा बहुत बहादुरी से लड़ता है, लेकिन बाबर इसमें अपने लड़ाई को धार्मिक दृष्टिकोण दे देता है। बाबर इसमें अपने लड़ाई को धार्मिक दृष्टिकोण दे देता है और बहुत सारी बातें उसमें लिखी गई है कि जितने भी सरदार थे उसको कहा कि जब तक हम खानवा नहीं जीतेंगे तब तक कोई शराब हाथ में नहीं लगाएगा। कहते हैं कि शराब के पूरे के पूरे जो रखने स्टोर करने का जगह था सबको तोड़ दिया गया, सारे शराब बहा दिए गए, चीज़ों को मतलब मतलब राणा सांगा को नज़रअंदाज नहीं करना चाहता था, इतना सीरियसली बाबर ने राणा सांगा को लिया था अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी और अदर किताब जो दूसरे किताबें हैं। तो राणा सांगा को खानवा की लड़ाई में ये हराता है, कौन? बाबर, ठीक है। चलिए उसके बाद अब राणा सांगा को जब हरा दिया 57 में, तो बाकी लड़ाइयाँ कोई इंपॉर्टेंट नहीं रखता है बाबर के लिए, बाकी सब तो बस वैसे ही है जो कि बस जीतने के लिए है, ठीक है। तो चंदेरी की लड़ाई होती है मेदिनी राय के द्वारा 1528 में। पंद्रह में घाघरा की लड़ाई होती है मोहम्मद लोदी के द्वारा, जो इब्राहिम लोदी का ही चाचा था उसके द्वारा। और इस तरीके से ये जो लड़ाई है सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस और उससे पहले छब्बीस की जो लड़ाई आपने देखा पानीपत का, इसके बाद बाबर तीस में तो मर ही जाता है। तो मतलब चार पाँच सालों का बाबर का पूरा का पूरा पृष्ठभूमि है भारत के अंदर में, और वही बात यहाँ पे एक मुगल डायनेस्टी को स्थापना करने में योगदान देता है। अब कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि बाबर को बुलाया गया था, बाबर को राणा सांगा नहीं बुलाया था, बाबर को यही मोहम्मद लोदी ने बुलाया था जो इब्राहिम लोदी का चाचा था, क्योंकि वो लोदी इब्राहिम लोदी जो किसी काम का नहीं था उसको सत्ता से हटा करके और फिर जो है ना अपनी सत्ता स्थापना करना चाहता था। तो अगर आप इतना ही इब्राहिम लोदी से खफा थे और बाबर को बुलाना था तो आप दोनों मिलकर के इब्राहिम लोदी से लड़ लेते, ठीक है, आप दोनों मिलकर के षड्यंत्र करके इब्राहिम लोदी से लड़ते, बाहरी को बुलाने की क्या जरूरत थी। तो इसमें बहुत सारी बातें हैं जिसके ऊपर में चर्चा अगर करें तो हम चीज़ें दूर तक निकल जाएंगे। तो मुझे तो बस आपको आगे बढ़ाना है और इस बात को ध्यान में रखना है। चलिए Babur की मृत्यु हो जाती है 1530 में, जैसे पहले आपने देखा। 1530 यानी 1526 से लेकर 1530 तक Babur का पूरी कहानी चलती है, जिसमें लड़ाइयों का पूरा क्रम है। और 1530 में इसके मृत्यु के बाद Babur का बेटा गद्दी पे बैठता है, नाम होता है Humayun. देखिए Humayun को हम इसलिए पढ़ते हैं, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि वो Akbar का पिता है और Babur का बेटा है, ठीक है, इसलिए Humayun को पढ़ते हैं। अगर Babur वहां लड़ाई हार जाता तो Humayun को कोई चर्चा नहीं होती, या फिर अगर Babur जीतने के बाद भी अगर मुगल वंश मजबूत नहीं होता तो Humayun की चर्चा नहीं होती, क्योंकि ये किसी काम का हमको लगता नहीं है इतिहास में। अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे तो सिर्फ अब हारना और बेवकूफ़ी जैसी इसकी कुछ हरकतें हैं, मैं आपको बताऊंगा थोड़ा थोड़ा। चलिए ठीक है, Humayun 1530 से 1540 और 1555 से 1556, यहाँ पे दो टाइम पीरियड दिखता है और 1540 से 1555 के बीच की टाइम पीरियड खाली दिखता है। तो ये दरअसल टाइम पीरियड खाली नहीं है, इस समय जो है वो है कौन, शेरशाह आ जाता है इस समय, शेरशाह, इस समय शेरशाह आ जाता है Humayun के जगह पे 1530 से 40 से पचपन छप्पन के बीच में। और यहाँ पे हम दिखाएंगे कि किस तरीके से शेरशाह आता है। देखिए सबसे पहले Humayun चौसा की लड़ाई लड़ता है पंद्रह में, शेरशाह के साथ हार जाता है, Humayun की हार होती है, ध्यान रखिएगा, Humayun हार जाता है, हार जाता है। कौन हारता है यहाँ पे ध्यान रखिएगा, शेरशाह नहीं हारता है, Humayun हार जाता है। उसके बाद कन्नौज और बिलग्राम की लड़ाई होती है 1540 में, शेरशाह के साथ फिर से Humayun हार जाता है। कौन हार जाता है? Humayun हार जाता है फिर से, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। और इस हार के बाद Humayun भाग जाता है। Humayun, यहाँ पर सरहिंद की लड़ाई अभी हम नहीं बात करेंगे। Humayun इस लड़ाई के बाद कहाँ जाता है? भाग जाता है। कहाँ भागता है? तो वो ईरान भाग गया, 1540 में ईरान भाग जाता है। ये 55 का जो सरहिंद है इसको हम अभी बात नहीं कर रहे, ध्यान रखिएगा, मैं जो उनकी पूरी कहानी है उसको मैं तरीके से लेकर आता हूँ। तो 1540 में ईरान भाग जाता है। ईरान जब भाग जाता है तो उसी समय उसकी शादी भी होती है, उसी समय उसकी शादी होती है और 1542 में Akbar का जन्म होता है। लेकिन Akbar का जन्म के समय अब चूंकि वो खुद तो भटक रहा है जंगलों जंगलों में, ईरान का जो शासक है वो थोड़ा बहुत उसको अपना एक शरण दिया है, लेकिन उस भटकना ही है, तो खुद तो वो भटक रहा है, तो फिर Akbar का जन्म उस भटकते अवस्था में कैसे होगा? तो एक उनका दोस्त था सियालकोट का राजा अमर सिंह, अमरकोट का शायद अमरकोट का राजा था, ऐसा करके उस नाम है, ठीक है। तो अमरकोट के राजा के यहाँ, हाँ अमरकोट के राजा के यहाँ वो Akbar को भेज देते हैं, यानी कि अपनी वाइफ को भेज देते हैं, जहाँ Akbar का जन्म होता है। और शुरुआती के कुछ सालों तक Akbar का पालन पोषण भी होता है, यानी कि शुरुआती के लगभग 10-12 सालों तक Akbar का पालन पोषण भी वहाँ पे होता है। तो ध्यान रखिएगा, Akbar जब आप पढ़ेंगे तो इस पृष्ठभूमि को ध्यान रखिएगा कि उसका जन्म कहाँ हुआ और उसकी जो शुरुआती जीवन है, शुरू के 2 4 5 10 साल जितना भी वहां पे रहा अमरकोट में, तो <clears throat> वो जो है ना वो Akbar के पूरे जीवन पे किस तरीके से प्रभाव डालता है। ध्यान रखिएगा, जो बच्चा जहां बड़ा होगा वो थॉट्स वो लेकर के आगे बढ़ेगा बढ़ेगा, इसमें कहीं कोई सोचने वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ईरान भागा, ईरान में भटकते भटकते और फिर यहाँ तब तक शेरशाह शासन करने लगा, क्योंकि उसको 1540 में भगा करके, यानी कन्नौज और बिलग्राम की लड़ाई के बाद किसको, Humayun को भगा देता है। अब शेरशाह यहाँ गद्दी पे बैठ जाता है और सूर वंश की स्थापना हो जाता है। तो सूर वंश हम पढ़ेंगे मुगलों के बाद, ठीक है, बड़ा ध्यान से समझिएगा, मैं बस आपको थोड़ा सा बात बता करके इसको रोकता हूँ। तो सूर वंश की स्थापना हो जाती है 1540 में और शेरशाह जो है ना शासन करना शुरू कर देता है। तो 1555 तक शेरशाह और शेरशाह के जो आ, आ, क्या बोलते हैं आने वाली पीढ़ी है वो शासन करते हैं सिर्फ पंद्रह साल। उसके बाद 1555 में सरहिंदी की लड़ाई होती है, सरहिंद की लड़ाई 1555 में, और इस सरहिंद की लड़ाई में Humayun जीत जाता है और फिर से एक बार मुगल वंश की स्थापना करता है, यानी कि सूर वंश यहाँ समाप्त हो जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये जो टाइम पीरियड का गैप है वो आपको समझ में आ गया। ये गैप है कि Humayun जो है ना वो जंगल जंगल भटक रहा है, उस बीच में शेरशाह यानी कि सूर डायनेस्टी का शासन है, और फिर सरहिंद की लड़ाई में सूर शेरशाह के ही जो वंशज है उनसे वो लड़ाई करता है और उसको हरा करके, ध्यान दीजिएगा, हरा करके और सरहिंदी की लड़ाई, और फिर से एक बार मुगल वंश की स्थापना करता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए कि दोबारा मुगल वंश का संस्थापक कौन है, तो आपका आंसर Humayun हो जाना चाहिए, ठीक है। तो फिर से मुगल वंश का, फिर से मुगल वंश का स्थापना करता है, मुगल वंश का स्थापना, फिर से मुगल वंश का स्थापना करता है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा सरहिंद की लड़ाई के बाद, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद उसने दिल्ली में, अब शेरशाह के बारे में कुछ कुछ बातें हम बताते हुए चलते हैं। दिल्ली में शेरशाह ने दीपनाह का निर्माण किया, दीपनाह दिल्ली, दिल्ली में दीपनाह का निर्माण किया। यहीं पे आ, आ, वो सीढ़ी से गिर के मर गया था, वो बात भी हम यहाँ पे देख लेंगे एक बार, ठीक है। तो दीपनाह का निर्माण किया दिल्ली में, आप चले जाइएगा पुराना किला, वो वहाँ पे आपको दिख जाएगा उनके दीपनाह, ठीक है। चलिए, इसका जो जीवनी है, बहुत बार एग्जाम का क्वेश्चन पूछ लिया है, इसका नाम है Humayun नामा जीवनी, किसने लिखा, ऐसा करके क्वेश्चन पूछ लिया है। तो गुलबदन बेगम नाम है जो उनकी बहन का नाम है, ठीक है, गुलबदन बेगम जो उनकी बहन का नाम है। तो ऑप्शन में या तो नाम दे दे गुलबदन बेगम या नाम दे दे उनकी बहन, ठीक है। तो Humayun की बहन का नाम क्या है, गुलबदन बेगम, जिन्होंने Humayun नामा जीवनी लिखा, Humayun नामा जीवनी, ठीक है। चलिए ये हो गया, ये एग्जाम का क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, वीवीआई है। हमने इसमें जितना भी पॉइंट्स रखे हैं ना सब एग्जाम के क्वेश्चन ही रखे हैं, उल्टा सीधा हम बात कर रखेंगे नहीं पॉइंट आपको। हाँ, जब इधर उधर की बात समझाने के लिए करना होगा तो उसके लिए हम हैं, हम आपको समझाने के लिए बात कर लेंगे, लेकिन एग्जाम पॉइंट यहाँ पे है और ये सब कहीं ना कहीं एग्जाम का क्वेश्चन मुझे दिखा है, इस वजह से मैंने यहाँ पे इस सबको डाला है। इस बात को भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलो ठीक है, Humayun का मकबरा कहाँ है, दिल्ली में। अब ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि Humayun के मकबरा को किसने बनवाया, ये भी क्वेश्चन पूछ रहा है, तो हाजी बेगम ने बनवाया, ध्यान रखिएगा हाजी बेगम।
गुलबदन बेगम और हाजी बेगम, इन दो महिलाओं को आप कभी भूलेंगे नहीं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम भूलने की बात कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि एक बहन है और एक वाइफ है Humayun का। तो Humayun की वाइफ है उसने मकबरा बनवाया और Humayun की जो बहन है उसने Humayun नामा लिखा, और दोनों एग्जाम के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और दिल्ली जब आप जाएंगे तो Humayun का मकबरा आपको दिख जाएगा, बहुत बहुत बड़ा मकबरा है Humayun का। आपको निजामुद्दीन जो रेलवे स्टेशन है उसी के आसपास आपको Humayun का मकबरा दिख जाएगा, ठीक है। तो दिल्ली का हो गया यहाँ पे पॉइंट। चलिए Humayun के मकबरा का पॉइंट हो गया। आगे हम लोग बात करते हैं कि आ, Humayun की मौत 1556 में हो जाती है, यानी कि एक ही साल के अंदर उसकी मौत हो जाती है। और उसकी मौत कैसे होती है, तो वो सीढ़ियों से गिर के मर जाता है, सीढ़ियों से गिर के मर जाता है। और मतलब आप समझ रहे हैं ना, सीढ़ी से तो लोग बहुत गिरते हैं, लेकिन ठीक है, कभी किसी की मौत हो जाती है। Humayun की दिन उस दिन खराब था, मौत हो गया। जैसे आपने देखा कि कुतुबुद्दीन ऐबक घोड़ा से गिर के मर जाता है, है ना, तो और ये सीढ़ी से गिर के मर गया। पॉइंट यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है वो मुझे बताना है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, वो ये है कि Humayun को किताबों से बहुत लगाव था। किताबों से कहते हैं कि वो युद्ध में भी पुस्तकालय लेके जाता था, इसलिए युद्ध हार जाता था, ठीक है। अबे युद्ध गए हो, लड़ने गए हो, पुस्तकालय का काम जो है ना, शांति के समय में बैठ के पढ़ो, ज्ञान लो और फिर उस ज्ञान को इम्प्लीमेंट करो। लड़ाई के समय पढ़ते रहोगे क्या, पगला हो? तो इसलिए ये एक पॉइंट। और दूसरा, उसको ज्योतिष पे बड़ा विश्वास था। कहते हैं कि अलग अलग दिन में अलग अलग रंग के कपड़े पहनते हैं, जैसे कि आ, कहते हैं ना मंगलवार को रेड कलर और बृहस्पतिवार को येलो कलर का कपड़ा पहनना चाहिए, और या नारंगी कलर का, या फिर जो सैटरडे है उस दिन ब्लैक कलर का कपड़ा पहनना चाहिए, ऐसा कहते हैं लोग। तो अगर ऐसा है तो कुछ Humayun कुछ ऐसा ही है, जो भी उनके ज्योतिष बताने वाले थे, जो भी उनको बताते थे, तो वो उस हिसाब से था। अब देखो भाई, 1556 में जब वो मरा तो उस दिन कौन सा दिन था, कौन से कलर का ये कपड़ा पहना था, और कपड़ा पहना था वो लगता है कि कुछ गलत हो गया होगा, इसलिए सीढ़ी से गिर गया। तो गिर के तो मरता नहीं है, गिरना अच्छी बात है, मतलब अच्छी बात नहीं है, मतलब कोई भी गिर सकता है, लेकिन निकल जाना ठीक है, तो निकल लिया, कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए, Humayun पेंटिंग के लेकर के Humayun का दो नाम कभी कभी एग्जाम का क्वेश्चन पूछ जाता है, मीर सैयद अली और अब्दुस सम्मद, इसका नाम पूछ लेता है। ये चित्रकार थे, चित्रकार थे, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, चित्र मीर सैयद अली और अब्दुल सम्मद उसके दरबार में चित्रकार थे। ये बात Humayun के बारे में देख लीजिएगा। तो Humayun के बारे में हमने बहुत सारी बातें यहाँ पे आपसे चर्चा किया है, आप देख सकते हैं कि हमने Humayun के बारे में क्या क्या बताया कि वो चौसा की लड़ाई शेरशाह से हार जाता है, कन्नौज या बिलग्राम की लड़ाई 1540 हार जाता है, भारत छोड़ के ईरान भाग जाता है, ईरान के शासक उसे अपना समर्थन देते हैं, अपने पास रखते हैं। Akbar का जन्म होता है 1542, अमरकोट के राजा के पास। उसके बाद फिर वो दोबारा भारत को पाता है 1555 के सरहिंदी की लड़ाई के बाद। दीपनाह की स्थापना करता है, पुस्तकालय से एक ही साल बाद पुस्तकालय से गिर करके मर जाता है। वो पुस्तकालय आपको पुराना किला में दिख जाएगा, ठीक है, मैं अभी दिखाऊंगा भी, ठीक है, मर जाता है। और गुलबदन बेगम ने उसके लिए क्या लिखा, एक Humayun नामा लिखा और हाजी बेगम ने मकबरा बनाया। तो ये पॉइंट Humayun के बारे में आपने देख लिया। अब यहाँ पे देखिए जो Humayun के बारे में कुछ पॉइंट है वो, सबसे पहले तो ये Humayun है, ये देख लीजिए ये Humayun है। और दूसरा पॉइंट, ये वो पुस्तकालय है जिससे गिर के मरा था, ठीक है, ये वो पुस्तकालय है जिससे गिर के मरा था। यहाँ पर हम गए हैं एक दो बारी, ठीक है, चढ़ा चढ़ने नहीं देगा आपको क्योंकि बंद कर दिया। देखो ना दरवाज़ा बंद है ना, देखो दरवाज़ा बंद है, तो यहाँ पे और भी दरवाजे हैं, सब बंद किए हुए हैं, ठीक है, चढ़ने नहीं देगा। और ये Humayun का मकबरा है, बहुत विशाल है, बहुत विशाल है Humayun का मकबरा, ठीक है। तो ये Humayun का मकबरा है। तो इसको किसने बनवाया, हाजी बेगम ने, याद रखिएगा हाजी बेगम ने बनवाया Humayun का मकबरा। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है Akbar, Humayun के बाद Akbar. अब इसको महान कहा जाता है, महान Akbar, Akbar द ग्रेट ऐसा कहा जाता है, ठीक है। इतिहासकारों ने इसे महान कहा है, तो जो किताबों में लिखा होता है उसी हिसाब से हम लोग बात करते हैं, क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करना है। अपना मन से कोई बात करेंगे तो एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, और एग्जाम का क्वेश्चन अगर गलत हो गया तो फिर नौकरी नहीं मिलेगी। फिर जीवन भर Akbar को या तो महान कहो या महान नहीं कहो, झूलते रहोगे, ठीक है। तो नौकरी पाना सबसे प्राइम सोर्स आपका, सबसे प्राइम आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, जिसको उद्देश्य, सबसे पहला उद्देश्य नौकरी पाना, यही होना चाहिए आपके जीवन में, नहीं तो गरीब रह जाओगे जीवन भर। चलो Akbar का टाइम पीरियड जरूर याद रखना, ये ऐसे शासक है जिसका टाइम पीरियड एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं 1556 से 1605। 1556 आप जानते हैं कि 1556 जब Humayun मर जाता है और Humayun के अब अनायास वो मरता है और Akbar बाहर बच्चा है, है ना। 1542 में तो इसका जन्म हुआ है 1542 में, और छप्पन में राजा बन गया है, यानी कि चार और दो छः, चौदहवें साल में ये राजा है, फोर्टीन ईयर में राजा है। कहीं कहीं किताबों में तेरह साल लिखा हुआ है, चौदह साल मान लीजिए, चौदह साल में ये राजा बन गया है। अब चौदह साल की उम्र में जब बच्चों को अच्छे से कपड़ा पहनने नहीं आता है और ये भारत का सम्राट है, तो आप समझ सकते हैं। तो चौदह साल में Akbar राजा बन जाता है, ये बात आप मैंने यहाँ पे लिखा भी है। तो Akbar राजा बन जाता है, लेकिन इसके बारे में मैं कुछ बातें आपको बताऊं। इसका जन्म अमरकोट के राजा के यहाँ होता है, तो कहीं ना कहीं, और वहाँ पे बहुत दिन तक रहता भी है, तो कहीं ना कहीं एक इन्फ्लुएंस इसके अंदर, यानी कि जो परवरिश हुआ है वो परवरिश का एक पॉइंट इसके अंदर में है। क्योंकि देखो आप, आप जिस बैकग्राउंड से निकल के आए हैं वो बैकग्राउंड आपसे जीवन भर नहीं छूटेगा। अगर आप छोड़ने की कोशिश करते हैं ना तो वो आप चीट कर रहे होते हैं और सामने वाला समझ जाता है जब आप बात करते हैं, क्योंकि वो चीज़ें ऐसी होती है जो आपके पैवस्त होती है। याद रखिएगा, आपके एकदम ऐसा चिप लगा हुआ है, उसमें एकदम परमानेंटली फिक्स्ड हो गया है वो, ठीक है। चलिए, तो कुछ चीज़ें इसके मन में बैठा हुआ है उस संस्कृति में, जिस संस्कृति में इसके कुछ शुरुआती साल बीते हैं Akbar के।
और वो संस्कृति हिंदू धर्म की थी जो Akbar की शुरुआती साल बीती थी। उसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और इसको आप बैकग्राउंड में रखेंगे कि किस तरीके से उसको इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है। क्योंकि आप जानते हैं कि वो बच्चा है, तो अगर वो बच्चा है Akbar तो उसका एक संरक्षक होगा, और वो संरक्षक कौन था? बैरम खां था वो संरक्षक, ठीक है। Akbar की तरफ से बैरम खां फैसले लेते थे मुगल साम्राज्य का, Akbar की तरफ से बैरम खां लड़ाइयाँ लड़ते थे मुगल साम्राज्य का, Akbar की तरफ से बैरम खां ही सब कुछ थे उस समय तक। मतलब कि Akbar जब तक पूर्ण रूप से अपनी सत्ता अपने कब्जे में नहीं ले लेता है, पूरे मुगलिया सल्तनत का हेड बना हुआ था बैरम खां। एक समय तो ऐसा लग रहा था कि वही राजा है, Akbar कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन बैरम खां का एक एक पॉजिटिव बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, और वो बात आप देखिएगा। जैसे आपने पिछले राजाओं में क्या पढ़ा कि आ, अपने जो राजा है या अपने जो सम्राट है या अपने जो सुल्तान है उसको उसका हत्या करके और गद्दी को हड़प लेना, ये जो एक परंपरा चली आ रही थी, ये काम बैरम खान ने नहीं किया। अगर बैरम खां चाहता, और जिस तरीके से उसके हाथों में पूरी की पूरी मुगलिया सल्तनत थी, बैरम खां चाहता तो Akbar को हत्या करके और अपनी एक डायनेस्टी बना लेता, खान नाम है तो खान डायनेस्टी कर लेता, या फिर कुछ और जो भी जिस वंश से वो जुड़ा हुआ होते उस वंश का अपना एक नाम दे देता। लेकिन ऐसा बैरम खान ने नहीं किया। तो ये एक पॉजिटिव बात है जिसको समझने की ज़रूरत है इतिहासकारों को भी, और इससे पहले जो उस समय के, हालांकि उस समय के लोगों की बात तो नहीं कर सकते हम लोग, जो समझने की बात है वो। चलिए, पानीपत की दूसरी लड़ाई, यानी कि Akbar के राजा बनते ही पानीपत की दूसरी लड़ाई होती है 1556 में। और 1556 में जो लड़ाई होती है वो हेमू के साथ बैरम खां की लड़ाई होती है। ध्यान रखिएगा, हेमू के साथ, हेमू के साथ जो बैरम खां की लड़ाई होती है इसमें हेमू हार जाता है। अब हेमू के बारे में कुछ बातें मैं आपको बता दूं तो हेमू को उस समय कहा जाता था कि इससे बड़ा कोई सेनापति भारत में नहीं है, ऐसा हेमू को कहा जाता था। हेमू को यह भी कहा जाता था कि ये जितनी भी लड़ाइयाँ लड़ी थी वो सारी लड़ाइयाँ इसने जीती है, कोई भी लड़ाई ये हारा नहीं है, ये भी हेमू को कहा जाता था। हेमू पे इतना विश्वास था उस समय, जो भी हेमू को साथ देने वाले थे, जैसे लोदी ने साथ दिया था या कुछ राजपूत वंशों ने साथ दिया था और भी लोगों ने इसको साथ दिया था कि आप जाए लड़े बैरम खां से, तो बहुत ज़्यादा विश्वास था कि ये तो जीत करके ही आएगा। पूरी तैयारी के साथ हेमू गया भी था, इस बात को भी आप अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। पानीपत के दूसरे लड़ाई में बैरम खां के सामने में हेमू लड़ाई में आ, आ, एज पे था, यानी कि वो आगे था, आ, वो आगे निकल रहा था, यानी कि वो लड़ाई वो लगभग अपने पक्ष में लड़ाई को आ, किया हुआ था लगभग। लेकिन उसी समय एक तीर आता है, हेमू के आंख में लगता है, जैसा कि एनसीईआरटी वगैरह में लिखा हुआ है कि एक तीर हेमू के आंख में लगता है, हेमू घोड़े से गिर जाता है और लड़ाइयाँ वहीं से पलट जाती हैं, लड़ाई वहीं से पलट जाती है। हेमू के गिरते ही पूरा सैनिक जो है ना तितर बितर हो जाता है और उसके बाद बैरम खां हेमू का कत्ल कर देता है, उसको मार देता है और फिर वहाँ से वो लड़ाई जीत लेता है। तो ये एक पानीपत की लड़ाई भी बड़ा इंपॉर्टेंट लड़ाई माना जाता है, जो पानीपत की दूसरी लड़ाई है। तो पहली लड़ाई हमने Babur और इब्राहिम लोदी देखा और दूसरी लड़ाई आप देख रहे हैं हेमू बैरम खां।
बैरम खां की जगह अगर Akbar दे दे तो भी चलेगा, क्योंकि Akbar राजा है तो नाम Akbar का ही होगा, लेकिन अगर Akbar की जगह बैरम खां दे दे तो भी टिक करके आइएगा, और अगर दोनों दे दे तो Akbar टिक करके आना, क्योंकि राजा का ही नाम होता है जीत में भी और हार में भी, याद रखिएगा इस बात को। तो हेमू के साथ लड़ाई हुई थी, बैरम खां सेनापति था, उस तरफ हेमू सेनापति था, पानीपत की दूसरी लड़ाई। चलिए अब आगे पॉइंट, 1560 में Akbar अपने आप को बैरम खां के संरक्षण से वापस, मतलब कि कहता है कि अब आप हमारे संरक्षक नहीं रहेंगे, यानी कि 1560 तक Akbar हो जाता है 18 वर्ष का, और वो बैरम खां के हर नीतियों के, मतलब एक जो बैरम खां नीतियाँ बना रहा था उस नीति में कहीं ना कहीं अगर Akbar अपनी बात रखता तो बैरम खां उसको चुप करा देता। कहते हैं कि बैरम खां Akbar पे इस तरीके से शासन करता जैसे उसका पिता हो, उस तरीके से बैरम खां Akbar के साथ करता था, और ये Akbar को कभी-कभी अच्छा नहीं लगता था, ये बात कहते हैं। और ऊपर से षड्यंत्रों का एक पूरा बाजार चल रहा था Akbar के जो दरबार था या Akbar के जो पूरी की पूरी महल था उसमें, तो षड्यंत्रों के बाजार में कहीं ना कहीं बैरम खां पीछे पड़ गया। और Akbar तक जब ये सूचना गई कि बैरम खां कुछ इस तरीके से करते हैं, हमला करना चाहते हैं या साम्राज्य हड़पना चाहते हैं, तो Akbar ने बैरम खां को रिप्लेस करने की कोशिश किया, यानी कि उसको बोला कि अब आप हमारे संरक्षक नहीं रहेंगे, ऐसा Akbar ने कहा बैरम खां को। ठीक है, चलिए। और वहाँ दो ऑप्शन भी दिए Akbar ने कि या तो आप महल में रहिए, आपको पेंशन दिया जाएगा और आप राजनीति से संन्यास ले लिए ले लीजिए, या फिर आप हज की यात्रा पे चले जाइए। तो बैरम खां जो है ना महल में रहने स्वीकार नहीं किया, क्योंकि वो भी तो एक आ, क्या बोलते हैं आत्मसम्मान वाली बात थी। तो वो हज की यात्रा पर जाता है, जहाँ पे उसे एक अफगानी जो गुजरात में है उसकी चाकू से मार के हत्या कर दी जाते कर देते हैं। ये बात भी बहुत सारी किताबों में मेंशन है, तो इसलिए मैंने आपको बताया कि बैरम खां की मृत्यु एक अफगानी के द्वारा होता है। अब चूंकि बैरम खां जा रहा है तो हज जा रहा है ना, उसके साथ मुगलों का लाव लश्कर तो नहीं है। जिस समय वो सेनापति था और मुगलों का लाव लश्कर था उस समय अलग बात है, लेकिन अभी तो वो लाव लश्कर के साथ नहीं जा रहा है। तो जब अभी लाव लश्कर के साथ नहीं जा रहा है तो उसको मारना या उसको हरा देना तो आसान बात है दो चार लोगों के द्वारा, समझ रहे हैं ना। तो वही हुआ उसके साथ, अफगानी ने उसे एक चाकू से मार के हत्या कर दी, तो बैरम खां का काम खत्म हो गया। और बैरम खां के का बेटा का नाम है अब्दुल रहीम खाने खाना। ये वही अब्दुल रहीम खाने खाना है जिसको रहीम उपनाम से हम कविता सुनते हैं, जिनका एक और दूसरा जिन्होंने बाबरनामा यानी तुजुके बाबरी का अनुवाद बाबरनामा में किया था, ये वही अब्दुल रहीम खाने खाना है। ध्यान रखिएगा, बैरम खां के बेटा का नाम है अब्दुल रहीम खाने खाना। ये बात आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा, आगे हम दिख जाएंगे, आगे हम आपको दिखाएंगे। चलिए ठीक है। उसके बाद बैरम खां से जब बैरम खां को संरक्षण समाप्त करता है तो पेटीकोट गवर्नमेंट, एक कभी-कभी एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है पेटीकोट गवर्नमेंट, यानी 1560 से 1562 पेटीकोट गवर्नमेंट माहम अनगा, तो ये जो पेटीकोट गवर्नमेंट है माहम अनगा का, ये क्या है, तो चूंकि माहम अनगा Akbar की पालन पोषण करने वाली माँ थी, कहते धाय माँ, तो पालन पोषण करने वाली माँ, या हो सकता है एग्जाम में धाय शब्द दे दे, तो कोई भी दे कोई बात नहीं है। और Akbar इनको अपनी माँ की तरह ही मानता था, बड़ा मोहब्बत Akbar करता था माहम अनगा के साथ, बड़ा सुकून के साथ इसके साथ रहता था Akbar. और माहम अनगा जो भी कहती थी वो Akbar मानता था। और ये कहानी दो साल तक चला, ठीक है। लेकिन फिर Akbar इससे भी आज़ाद हो गया, यानी पेटीकोट गवर्नमेंट से भी इसका मोह भंग हो गया। और Akbar अब अब जाके यानी 1562, तो 18 में दो और जोड़ लो, ठीक है, तो कितना हो गया 20 साल। यानी 20 साल की अवस्था में Akbar पूर्ण रूप से पूर्ण रूप से ऐसे व्यवस्था तो Akbar की कही जाएगी कि जो 6 साल तक अलग अलग लोगों के इन्फ्लुएंस में आके शासन किया, लेकिन 20वें वर्ष की उम्र में Akbar सारे इन्फ्लुएंस को समाप्त करता है और अपना पूरा तरीके से शासन करना शुरू कर देता है। Akbar अपने तरीके से शासन करना शुरू कर देता है। यहाँ पे इस बात को ध्यान में रखिएगा। चलिए ठीक है, उसके बाद बात करते हैं हल्दी घाटी का युद्ध का। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर, फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर, ठीक है। हल्दी घाटी का युद्ध किसके साथ साथ होता है, तो मानसिंह और राणा सांग प्रताप के बीच में होता है। मानसिंह Akbar के तरफ से सेनापति है और यहाँ पे कहते हैं कि राणा सांग राणा प्रताप हार गया था। अब कुछ लोग इसको मानने के लिए तैयार नहीं है, इसके ऊपर बड़ा विवाद है कि नहीं राणा प्रताप हारा नहीं था। तो जो भी हो, किताबों में जो लिखा हुआ मैं आपको बताता हूँ एनसीईआरटी वगैरह में कि मानसिंह और राणा प्रताप के बीच में युद्ध हुआ था। युद्ध में राणा प्रताप जो है ना युद्ध छोड़ करके चले जाते हैं, यानी मैदान छोड़ करके भाग जाते हैं। तो मैदान छोड़ के चले जाने का मतलब हार ही होता है, लेकिन लोग नहीं मानते हैं, तो कोई बात नहीं है। लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है हल्दी घाटी का युद्ध। मानसिंह Akbar का सेनापति था, याद रखिएगा मानसिंह। हम आगे बात कर लेंगे मानसिंह के बारे में भी, सबके बारे में बात करेंगे, बस इस पॉइंट को मुझे समझाना था इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा अब मानसिंह के बारे में बात करेंगे अभी तुरंत, ध्यान रखिएगा। चलिए अब आगे हम लोग बात करते हैं Akbar के बारे में। देखिए Akbar के दरबार में नवरत्न रहते थे, नवरत्न नवरत्न रहते थे, जिसमें बीरबल, बीरबल और ओरिजिनल नाम है बीरबल का महेश दास। ओरिजिनल नाम क्या है बीरबल का? महेश दास, महेश दास ओरिजिनल नाम है बीरबल का, ठीक है। उसके बाद है अबुल फजल, इसने अकबरनामा लिखा। कि क्या लिखा? अकबरनामा, अकबरनामा या आईने अकबरी भी इसी ने लिखा, आईने अकबरी भी इसी ने लिखा, अबुल फजल ने ही आईने अकबरी भी लिखा, आईने ठीक है, अकबरी। ये भी बात ध्यान में रखिएगा कि आईने अकबरी किसने लिखा, तो अबुल फजल ने लिखा। फैजी, फैजी अबुल फजल का भाई था, अबुल फजल का भाई था फैजी, ये भी कवि था, ठीक है। टोडरमल Akbar का, टोडरमल Akbar का क्या था, फाइनेंस मिनिस्टर था, वित्त मंत्री था, निर्मला सीतारमन, ठीक है, वित्त मंत्री था टोडरमल। और इससे पहले, Akbar से पहले टोडरमल जो है ना वो शेरशाह के दरबार में था। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा टोडरमल क्या था, वित्त मंत्री था, वित्त मंत्री, और वो शेरशाह के दरबार में था Akbar से पहले, तो ये बात भी आप याद में रखिएगा। भगवान दास, ये Akbar का नवरत्न में देखो पॉइंट यहाँ पर मैं कुछ बता दूं, अलग अलग लोग जो है ना, मैंने यहाँ पे कितने नाम लिखे हैं, मैं थोड़ा सा कुछ चीज़ों को अरेंज कर दूं, उसके बाद फिर मैं सबके बारे में बताना शुरू करूंगा। आप अगर नाम देखेंगे तो मैंने कितने नाम देखे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। अब नाम लिखा मैंने ग्यारह और आप लिखते हैं, मैं लिखता हूँ नवरत्न, ये एक गलती हो गया ना। तो गलती यहाँ पर इसलिए हुआ कि अलग अलग लोग अलग अलग नवरत्नों को जोड़ते हैं। अगर आप खंगालना शुरू करेंगे तो आपको वीडियो वगैरह भी खंगालिए, किसी में किसी को ऐड किया है, किसी में किसी को ऐड किया है, लेकिन जो नॉर्मली जो क्या बोलते हैं एक्सेप्टेबल है, जो सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल है, उसकी बात मैं यहाँ पे कर दूँ तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा मान सिंह, तो भगवान दास के, भगवान दास का बेटा है मान सिंह, ठीक है, मान सिंह भगवान दास का बेटा है, यानी कि Akbar की शादी हुई थी, अब कहते हैं कि जोधाबाई से, लेकिन जोधाबाई से नहीं, हरखा बाई से उसकी शादी हुई थी, याद रखिएगा यहाँ पे मैंने लिखा है। तो जो भगवान दास है वो हरखा भाई का बह भाई है, हरखा भाई बाई का भाई है, और जो मान सिंह है वो हरका भाई, हरखा बाई का भतीजा है। तो ध्यान रखिएगा मान सिंह नवरत्नों में है। तानसेन ये नवरत्नों में है, तानसेन नाम सुना होगा, कहते हैं कि वो जब गाना गाते थे तो दीप जल जाती थी, आंधी आ जाता था, ऐसा करके तानसेन। अब्दुल रहीम खाने खाना, इसका भी नाम आपने सुना है, अब्दुल रहीम खाने खाना, जो कि बैरम खां का बेटा भी था, और रहीम उपनाम से इसके बहुत सारे कविता हैं। रहीमन निजमन, रहीमन निजमन की बिथा मन ही राखो गोए, सुनी अटलई है लोग सब बाटी न लई है कोय। तो ये रहीम कवि का बहुत सारे आपने पढ़ा होगा, ठीक है। चलिए मुल्ला दो प्याजा, मुल्ला दो प्याजा है, पॉइंट ध्यान रखिएगा, ये ऐसा नहीं है कि कोई रसोईया है, नहीं, ये भी Akbar के सलाहकार थे मुल्ला दो प्याजा। चलिए हमी हकीम हुमाम, हकीम हुमाम ये शाही पाठशाला के प्रधान थे, ध्यान रखिएगा यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं कभी-कभी हकीम हुमाम से। ये शाही पाठशाला के क्या थे, प्रधान थे शाही पाठशाला के। और फकीर अजीउद्दीन ये भी Akbar के सलाहकार थे। अब 11 लोगों में आप नवरत्न किसे मानेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। मोस्ट एक्सेप्टेबल, तो एक भगवान दास को आप हटा दीजिएगा, ठीक है, भगवान दास को आप हटा दीजिए मोस्ट एक्सेप्टेबल में।
ठीक है, भगवान दास हट गए। अब बच गया कितना, दस। दस में ध्यान रखिएगा आप कहीं कहीं फैजी है, कहीं कहीं फकीर अजीउद्दीन है, कहीं हमीम हुकाम है, कहीं हमीम हुमाम नहीं है। तो ध्यान रखिएगा मेरे तरफ से आप फकीर अजीउद्दीन को हटा दीजिए मेरे तरफ से, ठीक है, और बाकी नवरत्नों को आप यहाँ पे देख लीजिए। तो बाकी नवरत्न आपको दिख जाएगा, यानी बीरबल, अबुल फजल, फैजी, टोडरमल, मानसिंह, तानसेन, अब्दुल रहीम खाने खाना, मुल्ला दो प्याजा, अब हमीम हुकाम। और इंटरेस्टिंग बात आपको बताते हैं, अजीउद्दीन जो जिनको मैंने हटाया है उन वो कहीं है, कहीं मुल्ला दो प्याजा नहीं है, कहीं मुल्ला दो प्याजा है तो हमीम हुमाम नहीं है, कहीं हुमाम है तो कहीं भगवान दास नहीं है। भगवान दास आ, सबसे मतलब लिस्ट है, यानी कि भगवान दास आ, जो जितने भी वीडियो देखा मैंने और जितने भी मैंने नवरत्नों का अलग अलग टीचरों का देखा है, उसमें भगवान दास को उन्होंने ऐड लगभग नहीं किया है, 90 परसेंट लोगों ने नहीं किया है। तो भगवान दास को सबसे पहले हटाइए और अजीउद्दीन को मैं दूसरा में हटाता हूँ, फिर बाकी को मैंने यहाँ पे रख लिया। तो ये नौ हो गए होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो ये Akbar के दरबार के नवरत्न थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब मान सिंह आपको लगता है समझ में आ गया, जो मैंने पीछे कहा था कि किस तरह मान सिंह सेनापति थे हल्दी घाटी की लड़ाई में। तो कौन सिंह कौ, कौन थे मान सिंह? तो हरका भाई के भतीजा थे, यानी Akbar के वाइफ की भतीजा, ठीक है। चलिए Akbar पंद्रह में 1562 में भारमल की बेटी हरखा बाई, अब देखो एनसीईआरटी हरखा बाई लिखता है तो हम जोधा भाई आपको नहीं बताएंगे, ठीक है, लेकिन चारों तरफ जोधा भाई जोधा भाई किया हुआ है तो पता नहीं किस लिए किया हुआ है, लेकिन हरखा बाई से शादी करता है Akbar, भारमल की बेटी है, आमेर का राजा है। कहाँ का है? आमेर का राजा है। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, भारमल आमेर का राजा है। कहाँ का है? आमेर, आमेर का राजा है भारमल, ये बात भी याद में आप रखेंगे। चलिए Akbar के काल में ही बाबा तुलसीदास थे, यानी गोस्वामी तुलसीदास रहते थे, और इन्होंने रामचरितमानस लिखा है। किस भाषा में लिखा है? तो इन्होंने लिखा है अवधी भाषा में। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार बना है, अवधी भाषा में लिखा गया है रामचरितमानस अवधि। ध्यान रखिएगा, रामचरितमानस लिखा है किसने? तुलसीदास ने, गोस्वामी तुलसीदास। ये Akbar के समय में ही थे, Akbar के दरबार में नहीं थे, Akbar के समकालीन थे। कहते हैं कि एक बार Akbar ने इन्हें बुलावा भेजा था तो इन्होंने बड़ा ही अदब से मना कर दिया था। दूसरा बात कहते हैं कि इनके रामचरित्र मानस को पूरा होने में टोडरमल ने इनका बड़ा सहायता किया था, क्योंकि जो भी प्रति ये लिखते थे तो उस समय जो भी इनसे जलने वाले लोग थे वो लोग इनके प्रति को फाड़ देते थे, या इनसे मतलब जो भी पॉइंट था ये फाड़ देते थे या चोरी कर लेते थे, ऐसा करके। तो इस ये अपनी जो कहानी था वो लिखते गए और टोडरमल के यहाँ भिजवाते गए और टोडरमल उसको सेव करते रहा। तो इसमें ऐसा कहते हैं, तो इसमें टोडरमल का भी योगदान था तुलसीदास जी के रामचरितमानस में। तो अब देखो ये सारी चीज़ें कहानियां हैं जो कि हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, लेकिन सच्चाई तो बस एक ही है जो हमारे सामने में आता है कि बाबा तुलसीदास, गोस्वामी तुलसीदास जो अवधि के और संस्कृत भी जानते थे, एक महान लोग हुए और लगभग अपने देश की आबादी अगर एक अरब चालीस करोड़ कह ले तो एक अरब आबादी के हाथों में रामचरितमानस जरूर डाल दिया इसने। ये इतना बड़ा साहित्यकार निकले। अगर आप में से कुछ लोग अगर इनको साहित्यकार भी मानते हैं तो देखो तुलसीदास को बहुत लोग तो भगवान के तुल्य मानते हैं, लेकिन अगर आप साहित्यकार ही सिर्फ मानते हैं तो आप मान लीजिए कि इससे बड़ा साहित्यकार पूरे विश्व में कोई पैदा नहीं हुआ, क्योंकि इसने एक ऐसा साहित्य लिख दिया कि जब तक हिंदू धर्म रहेगा तब तक वो साहित्य रहेगा। अब ये देखना है कि हिंदू धर्म कब तक रहेगा, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। और आप जानते हैं कि कुछ तो बात है जो हंसती मिटती नहीं हमारी। चलिए आगे बात करते हैं। Akbar को सिकंदरा में दफनाया गया, Akbar को सिकंदरा में दफनाया गया आगरा के पास। ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, आगरा के पास सिकंदरा में दफनाया गया। और सिकंदरा का जो Akbar का मकबरा है, Akbar ने खुद बनवा लिया, बनवाया था। मतलब अपने Akbar को, अपने मकबरा को अपने जीते जी बनवाना उसने क्या किया था, शुरू कर दिया था। तो ध्यान रखिएगा, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है Akbar से कि Akbar को कहाँ दफनाया गया था, तो सिकंदरा में दफनाया गया था, आगरा के सिकंदरा में Akbar को दफनाया गया था। चलिए अब Akbar के बारे में एक और पॉइंट है जो एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ पे बन जाते हैं कि उसके दो चित्रकार थे, दसवंत और दसावन, या कहीं जसवंत और दसावन मिल जाता है, दसवंत और दसावन, जो भी हो, ये दो इंपॉर्टेंट चित्रकार एग्जाम में क्वेश्चन कई बार आए हैं कि आ, कौन थे Akbar के दरबार में, तो ये दोनों थे। Humayun के दरबार में आपने अब्दुल सम्मद को देखा था, यहाँ पे आप देख रहे हैं दसवंत और दसावन को, ध्यान रखिएगा। और जहांगीर के दरबार में आप मंसूर को देखेंगे। तो ये जो चित्रकार, जो दो चार नाम मैंने आपको लिया, ये एग्जाम का ऐसा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्या बताएं। Humayun में अब्दुल सम्मद, ध्यान रखिएगा, और Akbar के समय में दसवंत और दसावन, और जहांगीर के समय में मंसूर, ये महान कलाकारों की गिनती में आते हैं, महान पेंटर की गिनती में आते हैं और एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो आप लोग अगर कहीं एक जगह ऐसा नोट करके बना ले, जैसा कि मैं आपको बताता हूँ, चित्रकार ऐसा करके नोट बना ले, चित्रकार, ठीक है, आप प्रमुख चित्रकार ऐसा कर ले, अंडरलाइन कर ले, और आप क्या लिखे, अब्दुल सम्मद या अब्दुल सम्मद, ठीक है, ऐसा कर ले, किसके समय में, Humayun. फिर आप देखें दसवंत है ना, और दसावन, दसावन ये किसके समय में, Akbar के समय में, ठीक है। उसके बाद आप क्या देखें, मंसूर। आगे भी हम देखेंगे, देखिए इस तरीके से करने से क्या होता है कि चीजें याद रहती है, जब आपका पेन चलेगा, हाथ चलेगा तो चीजें याद रहेंगी। ये किसके समय में, जहांगीर। ये पक्षियों के पेंटिंग करने में महारत हासिल था इसका, पक्षियों के पेंटिंग में, पक्षी चित्रकारी किसका, मंसूर का, ठीक है। तो ये बात हमने आपको बताया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये Akbar है, ध्यान दीजिएगा, ये Akbar है जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, महान Akbar. और ये अब्दुल रहीम खान खाना है, अब्दुल रहीम खान खाना है। और ये जो छोटा सा पेंटिंग लगा हुआ है ये दरअसल अब्दुल रहीम खान खाना जो ये छोटा सा है और यहाँ पे Akbar बैठा हुआ है, इसको आ, मतलब दे रहा है कि भाई अब्दुल ये बैरम खां के पुत्र हैं, इसको जो है ना आप अपने पास रखिए, इसको पालन पोषण कीजिए। तो Akbar इसको अपने बेटे की तरह पालन पोषण करता है, ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा अब्दुल रहीम खान खाना को, ठीक है। तो अब्दुल रहीम खान खाना, Akbar, बैरम खां, ये सारा चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे ये है आपका बीरबल, ठीक है, बीरबल। आप जानते हैं Akbar और बीरबल की कहानी, जिसमें बीरबल बार बार Akbar को बेवकूफ़ बना देता है। क्या ऐसा सच है? ऐसा कर सकता है क्या Akbar? बिल्कुल नहीं कर सकता, वो बेवकूफ़ नहीं बना सकता है। सॉरी, बीरबल ऐसा कर सकता है कि नहीं? किस लिए? ये कहानियों में बेवकूफ़ी वाली बात है। सच में अगर Akbar को एक बार भी गुस्सा आ जाए तो फिर क्या होगा आप जानते हैं। ये है टोडरमल, ठीक है, ये टोडरमल है। आईने दहसाला इसने दिया था, ये पॉइंट समझ लीजिए। और ये है तानसेन, तानसेन है बड़ा बहुत विद्वान है, गायकी में बहुत बड़ा नाम है इसका, ठीक है। कंठाभरण विलासनी ऐसा करके इसको उपाधि दिया गया है तानसेन को। तो तानसेन, ये आप फोटो देख रहे हैं, सबको एक बार फोटो में अच्छे तरीके से देख लीजिए तीनों को, ठीक है। चलिए, और इससे पहले अपने अब्दुल रहीम खाने खाना का भी फोटो देखा था। आगे बढ़ते हैं Akbar के कुछ काम के बारे में, Akbar के कुछ पॉइंट्स के बारे में। सबसे पहले Akbar का काम देखते हैं कि पंद्रह सौ बासठ में, 1562 में Akbar ने युद्धबंदियों को गुलाम बनाने से रोक दिया, यानी कि अब युद्धबंदी जो है ना गुलाम में परिवर्तन नहीं होगा, यानी कि युद्धबंदियों को अब गुलाम नहीं बनाया जाएगा। पहला काम Akbar ने यह किया कि युद्धबंदियों को गुलाम बनाना बंद कर दिया। उस समय क्या होता था कि जो लड़ाइयाँ होती थी और जो पकड़ में आते थे लोग, उसको कन्वर्ट कर लिया जाता था, कन्वर्जन कर लिया जाता था। अब कन्वर्जन राजाओं के हिसाब से ही होगा, राजा जिस धर्म को प्रश्रय दे रहा है उसी धर्म में कन्वर्जन होगा, ये आम बात थी उस समय का। Akbar ने इसे बंद करवा दिया। Akbar, चूंकि देखिए जो भी Akbar काम कर रहा है ना, मैंने आपको कहा था कि उसका जो जन्म हुआ और उसकी जो शुरुआती साल की परवरिश हुई है उसको भी आप ध्यान में रखेंगे, और फिर मैं कुछ और भी बात बताऊंगा। पंद्रह में तीर्थ यात्रा कर का उन्मूलन कर दिया, यानी कि तीर्थ यात्रा कर नहीं लिया जाएगा। ये तीर्थ यात्रा कर किससे लिया गया, लिया जाता था? तो हिंदुओं से लिया जाता था। ये कैसा कर था? तो ये ऐसा था कि अगर कोई भी अपने तीर्थ यात्रा पे जाता है तो उससे उसको टैक्स देना होगा। जैसे कि कोई अगर आ, क्या बोलते हैं वैष्णो देवी चला गया तो उसको टैक्स देना है आ, सरकार को, या फिर कोई अमरनाथ गया तो टैक्स देना है, या फिर कोई आ, केदारनाथ गया तो टैक्स देना है। मतलब ये एक टैक्स का जो पूरा का पूरा तीर्थ यात्रा कर था, तो वो उसको Akbar ने पंद्रह में क्या किया, समाप्त कर दिया कि अब आप वैष्णो देवी जाएं, चाहे अमरनाथ जाएं, चाहे आप कहीं भी जाएं, आपको टैक्स नहीं देना है, ठीक है। जैसे अगर मान के चलो कि अभी अगर कोई बाहर कहीं जाए घूमने के लिए और सरकार कहे कि तुम घूमने जा रहे हो तो तुम टैक्स दोगे, तो एक तरीके का धार्मिक टैक्स हो गया ना, और ये फंडामेंटल राइट का उल्लंघन है, क्योंकि आर्टिकल 27 में ये बात कहा गया है कि सरकार कोई भी धार्मिक टैक्स नहीं लगाएगी, ये बात है ना। तो जब धार्मिक टैक्स सरकार नहीं लगाएगी, जो कि आप फंडामेंटल राइट में पहले पढ़ चुके हैं, तो फिर सरकार नहीं लगाएगी, या सरकार अपने पैसे से ऐसा टैक्स नहीं लगाएगी जिससे किसी धर्म की अभिवृद्धि हो। तो अगर टैक्स लगा दिया तो इसका मतलब है कि आप उस धर्म की अभिवृद्धि करना चाहते हो उस पैसे से, या फिर उसको डिक्लाइन करना चाहते हैं, दो बातें हो सकती है। तो यहाँ पे सरकार अगर पंथ निरपेक्ष है, सेकुलर है, तो उसको ये काम नहीं करना होगा। Akbar ने पहली बार कुछ इस तरीके गवर्नमेंट को फॉर्म करने की कोशिश किया, इसलिए Akbar को सबसे सेकुलर राजा कहा जाता है और इसलिए इतिहासकारों ने इसे महानता के एक श्रेणी में रखा है, जिस तरीके से अशोक को महानता के श्रेणी में रखा है, इस तरीके से, ठीक है। बहुत सारे विजयों के कारण नहीं, बहुत सारे विजय जो Akbar ने किया था या अशोक ने किया था उसके कारण नहीं, कारण यह था कि उसने जिस तरीके से अपने जनता के साथ शासन किया, उसने जिस तरीके से जनता के साथ बिहेव किया, उसके लिए इसको एक श्रेणी दिया जाता है जो दूसरे राजाओं से आगे बढ़ा करके इसके ऊपर में एक टैग लगा दिया जाता है महान शब्द का। चलिए पंद्रह में जजिया का उन्मूलन कर देता है, यानी जजिया टैक्स नहीं देना होता है। ये भी किससे दिया जाता था, कह सकते हैं हिंदुओं को, जो इस्लाम मानने वाले लोग जो भी नहीं है। हिंदुओं हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि मैक्सिमम आबादी उन्हीं का उस समय भी था, आज भी है, जानते हैं। लेकिन यहाँ पे पॉइंट ये था कि जो कोई भी आ, मुझे नॉन हिंदू नॉन मुस्लिम लिखना चाहिए था, जो मुस्लिम नहीं है, तो जो कोई भी मुस्लिम नहीं है वो जजिया टैक्स देगा, चाहे वो सिख हो, चाहे वो जैन हो, चाहे वो बौद्ध हो, चाहे वो हिंदू हो, वो जजिया टैक्स देगा, ठीक है। तो जजिया कर जो है ना वो आ, मैंने हिंदू लिख दिया क्योंकि उनकी आबादी ज़्यादा थी, लिखना चाहिए था कि नॉन मुस्लिम, ये लिखना चाहिए था, वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। चलिए पंद्रह सौ इकहत्तर में फतेहपुर सीकरी की स्थापना किया। फतेहपुर सीकरी एक शहर का स्थापना किया आगरा के पास, और इसे अपनी राजधानी भी बनाया। न केवल स्थापना किया बल्कि क्या बनाया, राजधानी बनाया। तो इससे पहले राजधानी कहाँ था, तो इससे पहले राजधानी आगरा था। आगरा का किला का स्थापना भी या निर्माण भी Akbar नहीं करवाया था। तो इससे पहले आगरा था, आगरा में पागल खाना भी आप जानते हैं। तो राजधानी परिवर्तन किया फतेहपुर सीकरी में, और उसको फतेहपुर सीकरी का एक शहर का निर्माण भी किया। तो ये शहर है, फतेहपुर सीकरी क्या है, शहर है। इस शहर तरक्की का अंदाज निराले हैं, इस शहर तरक्की का अंदाज निराले हैं, सड़कों पे उजाले और जहनों में अंधेरे हैं। बद, बशीर बद्र का ये लाइन है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो शहर में क्या स्थापना किया था फतेहपुर सीकरी का। उसके बाद 1574 में 1574 में मनसबदारी प्रणाली का शुरुआत किया। ये मनसबदारी प्रणाली क्या था ये बात मैं आपको अलग से बताऊंगा अच्छे तरीके से, अभी थोड़ा सा रुक जाओ। मनसबदारी बस याद रख लो टाइम पीरियड के हिसाब से मनसबदारी। उसके बाद 1575 में सेवेंटी, 1575 में इबादत खाना का निर्माण किया था। इबादत खाना, इसके बारे में बात करेंगे अभी तुरंत, सबके बारे में बात करेंगे एक एक करके, ठीक है। पंद्रह में मजहर की उद्घोषणा की थी। मजहर क्या होता है ये भी बात आपसे कहेंगे। और 1580 में दहसाला, आईने दहसाला की शुरुआत की थी। आईने दहसाला टोडरमल में, इसके बारे में बात करेंगे। पंद्रह में दीन इलाही की स्थापना किया था जो एक नया धर्म था, इसके बारे में बात करेंगे। यानी कि हमको फतेहपुर सीकरी से लेकर के और 1574 से पंद्रह के बीच में बात करना है समझा समझा करके, क्योंकि इसके ऊपर में एग्जाम का क्वेश्चन बना है। तो मैं देखता हूं कि आगे मैंने क्या लिया है, नहीं तो मैं इसको समझाना शुरू करता हूं, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आपका अभी समझने का टाइम शुरू हो गया है। चलिए हम लोग पीछे चलते हैं। अगर मैंने आगे कुछ लिखा होगा इसके बारे में तो वो आगे मिल जाएगा। मेरा काम अभी समझा देना है, मैं समझा देता हूँ, ठीक है, पढ़ना नहीं है। सबसे पहले मनसबदारी प्रथा के बारे में बात करते हैं हम। मनसबदारी, ये मनसबदारी क्या था ये बात हम आपको बताते हैं। एग्जाम का क्वेश्चन कुछ सॉल्व कीजिएगा, वो भी बात मैं आपको बताते हुए चलूंगा, ठीक है। मनसबदारी के बारे में देखिए, मनसबदारी, मनसबदारी दरअसल ये है क्या, तो ये आ, आर्मी को व्यवस्थित करने का एक तरीका है, ठीक है। यानी कि सैनिकों के सैनिकों को को व्यवस्थित करने का तरीका, व्यवस्थित सैनिकों को व्यवस्थित करने का क्या है, एक तरीका है, ठीक है। सैनिकों को व्यवस्थित करने का तरीका है। ये लिया कहां से गया है, तो लिया गया है मंगोलिया से। तो ये व्यवस्था मंगोलिया से लिया गया था, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, मंगोलिया से ये व्यवस्था लिया गया था, ठीक है। चंगेज खान ने इस व्यवस्था को सबसे पहले शुरू किया था, ठीक है। चलिए आगे, होता क्या है इस व्यवस्था में, तो इस व्यवस्था में क्या है कि जो सैनिक है और जो बड़े-बड़े अधिकारी है, इसको मनसब में डिवाइड कर देता था। मनसब में, मनसब में, मनसब में क्या कर देता, मनसब में बांट दिया जाता था।
ठीक है, मनसब में बांट दिया जाता था। और इसमें क्या होता था, तो इसमें होता यह था कि जो जितना बड़ा अधिकारी उसके उतने बड़े मनसब, जो जितना बड़ा अधिकारी उसके उतने बड़े मनसज मनसब। कैसे? मान के चलो कि कोई छोटा सा अधिकारी है और उसको मिला हुआ है पचास मनसब, पचास का मनसब, किसी को मिला हुआ है दो सौ का मनसब, किसी को मिला हुआ है पाँच सौ का मनसब, किसी को मिला हुआ है दो हजार का मनसब। तो यानी कि जिसको दो हजार का मनसब मिला है, जो कि क्या बोलते हैं, दो हजार का मनसब मानसिंह को मिला हुआ था, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि ये बंदा दो हजार के मनसब वाला, ये बंदा दो हजार सैनिक अपने पास रख सकता है, दो हजार सैनिक अपने पास रख सकता है, ठीक है, सैनिक अपने पास रख सकता है, ठीक है, एक, और उसको इस सैनिकों के देख रेख करना होगा और इसका जो रैंक होगा, रैंक ये दो हजार का होगा। तो मनसब को हिंदी में अगर हम बात करें तो जात और सवार में डिवाइड किया गया, जात जात और सवार में डिवाइड किया गया। सवार का मतलब ये होता है कि जात का मतलब होता है रैंक, जात का मतलब होता है रैंक, कि उसका रैंक क्या है। तो अगर 2000 का मनसब है तो उसका रैंक हायर है, ऑटोमेटिक हायर है, है ना, तो ये हायर रैंक वाला 2000 का मनसब होगा। सवार का मतलब है कि उस रैंक के अधिकारी के पास कितने सवार रखने का आ, आ, क्या बोलते हैं, आ, रखने का छूट है या कितना सवार वो रखेगा, आ, सवार का मतलब। तो अगर किसी के पास 2000 का रैंक मनसब है तो इसका मतलब है कि वो 2000 सैनिकों को अपने पास रखेगा, 2000 सैनिकों को। तो जात और सवार का मतलब यही होता था, जात यानी कि रैंक, कि कितना का रैंक है, तो 2000 का रैंक है यानी कि बहुत हायर रैंक है, और 2000 के मनसब का मतलब होता है कि उसके पास 2000 सैनिक रखने का अधिकार है, 2000 सैनिक उसके अंदर काम करेंगे। ठीक उसी तरीके से अलग अलग कैटेगरी था मनसब का, ठीक है। ये एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे लिया है, इस बात को अच्छे तरीके से समझिएगा। इससे क्या हुआ कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी तय हो गई, रिस्पॉन्सिबिलिटी तय हो गई अधिकारियों की कि आपके अंदर कितने सैनिक हैं और आपके अंदर कितने सैनिकों की आपकी जिम्मेवारी है, ठीक है। तो अब इससे क्या होगा कि अगर किसी के अंदर 2000 सैनिक है तो इसका मतलब है कि उसके अंदर कुछ मनसब भी होंगे, यानी कि अगर किसी के पास 10 का मनसब है तो 10 के बाद एक कोई होगा अधिकारी, फिर उस तरीके से 10-10 सैनिक करके फिर उसके ऊपर एक अधिकारी होगा, उसके अंदर सैनिक। तो ये पूरा का पूरा एक हायरार्की बना दिया। क्या बना दिया? हायरार्की पूरा का पूरा ये Akbar ने बना दिया। और इससे क्या होगा कि सैनिकों को कंट्रोल करना आसान हो गया क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी छोटे स्तर तक पहुंच गई। अब और Akbar तक रिस्पॉन्सिबिलिटी पहुंचाने के लिए समझ गए ना। Akbar तक रिस्पॉन्सिबिलिटी पहुंचाने के लिए, यानी Akbar के जो क्लोज रहेगा वो सबसे बड़ा मनसबदार, जैसे मानसिंह का उदाहरण मैंने दिया जिनके पास 2000 का मनसब था, और आप जानते हैं कि मानसिंह Akbar के नवरत्न थे। तो ये बात भी आप ध्यान में अच्छे तरीके से रखेंगे, इस बात को बहुत बढ़िया से आप अपने मन में रख लेंगे, ठीक है ना। पॉइंट समझ में आ गया। मनसब प्रथा कहाँ से लिया गया? मंगोलिया से लिया गया। सैनिकों को व्यवस्थित करने के लिए, यानी कि एक पूरा का पूरा रैंक सिस्टम था, जात और सवार में बटा हुआ था। अब अगला पॉइंट है कि मनसबदार को पैसे कैसे दिया जाता था, किस तरीके से उनको वेतन दिया जाता था। तो वेतन इनको दो प्रकार से दिया जाता था। वेतन वेतन कितने प्रकार से दिया जाता था? दो प्रकार से। वो प्रकार कौन कौन से थे? तो अगर इस प्रकार को हम यहाँ पे ऐसे लिखे तो एक प्रकार था बतन। बतन का मतलब होता है जागीर, जागीर यानी कि जागीरदारी प्रथा जो आपने सुना होगा, जागीर, जागीर दे देना। और एक था वेतन, एक था बतन और एक था वेतन। वेतन मतलब कैश पैसा, यानी कि कैश, नगदी, नगदी रुपया दे देना। चलिए अब जरा इसको समझते हैं। तो देखो, कहा यह जाता था या इतिहासकारों ने जो वर्णन किया है कि जो मनसबदार होते थे उसको जो वेतन देने की प्रथा थी वो कुछ इस प्रकार से काम करती थी कि जो बड़े मनसबदार थे, बड़े मनसबदार, बड़ा मतलब देख रहे हैं ना 2000 या 1000 उसके आसपास, तो बड़े मनसबदार को जागीर दे दिया जाता था, जागीर, ठीक है, बड़े बड़े मनसबदार। मैंने जानबूझ करके इसको अलग अलग कलर से लिख रहा हूं ना, इसका मतलब यह है कि मैं कुछ अलग तरीके से बात, ये वेतन की बात हो गया और ये रैंक जात की बात हो गई और ये सवार की, ठीक है। और छोटे जो मनसबदार थे, छोटे छोटे मनसबदार, ठीक है, छोटे मनसबदार को वो वेतन दे दिया जाता था। तो बड़े मनसबदार को क्या दिया गया? बतन यानी कि जागीर, जागीर, और बड़े को वेतन। अब जागीर क्या होता है? तो जागीर होता है भूमि का टुकड़ा, जैसे इक्ता प्रणाली आपने पढ़ा था इल्तुतमिश के समय में, उस तरीके से जागीर होता है भूमि का टुकड़ा बड़े मनसबदार को। और खास करके अगर कोई मनसबदार राजपूत है, क्योंकि Akbar का राजपूत के प्रति जो नीति है वो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है बड़े लेवल के एग्जाम में, आपके लिए काम का नहीं है Akbar की राजपूत नीति, ठीक है। और क्वेश्चन पता नहीं कितने बार यूपीएससी में ये पूछा गया है, खास करके जो इतिहास ऑप्शनल लेकर के यूपीएससी के एग्जाम देते हैं। तो राजपूतों के प्रति Akbar की जो नीति थी वो ऐसी थी कि चाहे राजपूत बड़ा मनसबदार हो या छोटा हो कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे जागीर ही दो राजपूतों के लिए, और बाकियों के लिए अगर छोटा मनसबदार है तो वेतन दे दो, ये नगद में वेतन दे दो, और बड़ा है तो जमीन का टुकड़ा दे दो, और उस जमीन के टुकड़े में वो उसका टैक्स वसूल करेगा। मान के चलो कोई जिला दे दिया, बड़ा है तो किसी को कोई गांव दे दिया, किसी को 3-4 गांव दे दिया, ठीक है, तो वहां से टैक्स वसूल करेगा, खेती करवाएगा, वहाँ की व्यवस्था को देखेगा, वहाँ के प्रशासन को देखेगा, अपने अंदर सैनिक को रखेगा, सैनिकों का को वेतन देगा, सैनिकों को वेतन देना उसी मनसबदार का काम है। Akbar तो सिर्फ पैसा देकर के छुट्टी कर लिया, ठीक है, सैनिकों को वेतन देगा, सैनिकों को ट्रेनिंग, मतलब सब कुछ उसके अंदर में पूरी जिम्मेवारी। तो ये जो पूरी जिम्मेवारी की कहानी है ये सिर्फ बड़े मनसबदार के साथ था या राजपूत मनसबदार के साथ था, लेकिन छोटे मनसबदार को क्या दिया जाता था, वेतन दिया जाता था। ये मैं यूपीएससी लेवल तक जाकर के आपसे बात कर लिया, किसी भी एग्जाम में चल जाओ, अब क्वेश्चन छूट के बताएं मनसबदारी प्रथा से, छूट के बताएं हमको मनसबदारी प्रथा से, ठीक है, हो गया मनसबदारी प्रथा। चलिए मनसबदारी प्रथा को हम लोगों ने क्या कर लिया, खत्म। अब क्या है, इबादत खाना, ये क्या है इसके बारे में बात करते हैं। चलो ठीक है, इबादत खाना के बारे में बात करते हैं, ध्यान रखिएगा इबादत खाना क्या होता है, लिख देता हूं फिर से, इबादत खाना। टाइम पीरियड आप देख लीजिएगा, इबादत खाना, आई होप आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो इबादत खाना क्या होता है वो जरा मैं अगर आपसे बात करूं तो ये एक प्रार्थना स्थल था, प्रार्थना स्थल। एग्जाम का क्वेश्चन यही होगा और आंसर यही होगा। अब लेकिन इसको याद रखना है, ठीक है, तो इसको समझते हैं। मैं कह रहा हूं किसी भी लेवल पे चले जाओ आपका एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व होगा, तो समझो। है था क्या कि Akbar थोड़ा सा आध्यात्मिक किस्म का लोग था, आध्यात्मिक। वो अकेले बैठकर के ईश्वर और ईश्वरीय शक्ति के बारे में बहुत सोचता था और अपने रोल, जो मेरा इंसान होने का क्या रोल है, इसके बारे में भी बार बार चीज़ों को एनालाइज करता था। यानी सत्य क्या है, असत्य क्या है, ईश्वरीय ताकत क्या है, किस तरीके से ये पूरी की पूरी दुनिया को ऑर्गेनाइज किया गया है, किस तरीके से रूल होता है, हमारा क्या रोल है, राजा होने के कारण हम क्या कर सकते हैं अपने जनता को लेकर के, मतलब बहुत सारी बातें मैं मैं तो अपने मन से कह रहा हूँ ना, उसके मन में इतने सारे थॉट्स आते थे अकेले बैठ करके। तो Akbar अक्सर अकेले बैठा रहता था। और चूंकि Akbar की परवरिश में कुछ कुछ बातें थी जो मैं फिर से एक बार दोहरा दूं। एक तो उसका जन्म एक हिंदू परिवार में हुआ था, एक आ, आ, राजा के परिवार में हुआ था, हिंदू राजा के परिवार में, ठीक है। तो कुछ समय तक जो पालन पोषण उसका हुआ तो वो उसकी मेंटालिटी थी एक। दूसरी बात है कि उसको जो सिखाने के लिए आया था गुरु, वो गुरु सिया था। Akbar खुद सुन्नी है और उसकी माँ भी सिया है, यानी कि Akbar की माँ भी सिया है और वो गुरु भी सिया है। और Akbar खुद सुन्नी है, यानी कि जो Humayun है वो सुन्नी है। मतलब ये सिया सुन्नी का छोटा सा पॉइंट है जो एक किताबों वगैरह में लिखा, वो बात मैं आपको बताऊं। फिर Akbar को पढ़ाने के लिए विदेश से भी आया लोग, ठीक है, जो कि ईसाई धर्मावलंबी था, तो वो भी लोग आए। तो कहने का मतलब अलग अलग धर्म और अलग अलग विचार, अलग अलग संस्कृति और अलग अलग तरीके का जो एक पूरा का पूरा व्यवस्था होता है वो Akbar के अंदर में आ गया था। और बड़ा ही वो बेचैन सा था इस चीज़ को लेकर के कि सच क्या है। तो हमेशा Akbar सच्चाई को ढूंढने के प्रयास में था, यानी कि जो मैंने पहले बात बताया वो। तो उसी में उसने इबादत खाना की स्थापना किया और बड़े जो विद्वान लोग थे उसको बुलाना शुरू किया। तो शुरुआत में तो सिर्फ इस्लामी विद्वानों को बुलाया, जो इस्लाम के अलग अलग जो फिरके कहते हैं शायद, या अलग अलग जो भी तत्व हैं उनके जानने वाले लोग, उनको बुलाया गया शुरुआत में। और उनसे पूरा का पूरा एक एक वाद विवाद हुआ। फिर वो क्या दूसरे धर्म के लोगों को भी बुलाना शुरू किया, उनसे भी पूरा वाद विवाद जिसको डिस्कशन कहते हैं और चीज़ों को सीखने का और एक निष्कर्ष पर पहुंचने का पूरा प्रक्रिया शुरू हुआ। फिर क्या हुआ, फिर बाद में Akbar अलग अलग धर्म के लोगों को एक ही साथ बैठा देता था, ये शुरू हो गया उसके बाद, ठीक है। तो मतलब एक इवेल्युएशन था, शुरुआत हुआ और फिर चीज़ों को आगे Akbar जो है ना देखना चाहता है कि किस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, तो अलग अलग धर्म के मानने वाले लोगों को भी Akbar एक साथ बैठा लेता था, ये भी बात पॉइंट था। तो होता यह था कभी-कभी कि एक अलग-अलग धर्म और अलग-अलग मान्यताएं वाले लोग एक दूसरे को गाली तक बकने लगते थे और सामने में Akbar बैठा हुआ है। अब समझ लो राजा का भी बिल्कुल भी ध्यान नहीं है, Akbar बैठा हुआ है, एक दूसरे को गाली बक रहे हैं, ये कितनी बड़ी बात है। तो ध्यान रखिएगा कि इबादत खाना में Akbar ने इन सारे चीज़ों को पूरा का पूरा क्या किया, प्रकृति को समझा, एनालाइज किया, इन सब चीज़ों को अपने में समाहित किया और देखा कि जितने भी लोग आए सबने कुछ बातें कॉमन की। ये बात था, जैसे इंसानियत की बातें कॉमन की या और भी बातें जो नॉर्मली सब जगह एक ही जैसे कहे जाते हैं, तो भाईचारे, इंसानियत और राजा को क्या करना चाहिए, ये सारी बातें ऑलमोस्ट कॉमन था, ऑलमोस्ट, ठीक है। तो जब Akbar ने ये सारी चीज़ पाया और फिर देखा कि किस तरीके से एक दूसरे के धर्म के लोग अपने आप को इस्टेब्लिश करने के लिए, अपने आप को ऊंचा सम, दिखाने के लिए किस तरीके से एक दूसरे को नीचा दिखा रहे हैं। जबकि आपको मैं बता दूं कि इस धर्म में, इस धरती पे जितने भी एस्टैब्लिश्ड रिलीजन है सब सच है, ये बात भी आप समझ लीजिए, क्योंकि कोई भी एस्टेब्लिशमेंट एक दिन में बनता नहीं है और किसी भी एस्टेब्लिशमेंट में अगर कुछ बहुत बड़ी खामी होगी, बहुत बड़ी कमी होगी तो वो रिमूव हो जा सकता है, रिमूवल होने की संभावना ज़्यादा है अगर वो चीज़ों को नहीं सुधरा समय के साथ। तो ये एक छोटा सा विचार है। तो Akbar को यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सीखा और Akbar ने अंत में इबादत खाना को बंद भी कर दिया। इबादत खाना की शुरुआत तो आपने देख लिया, इबादत खाना को फिर क्या किया, बाद में बाद में बंद कर दिया Akbar ने, बंद कर दिया इबादत खाना को, ये बात भी आप देख लीजिए, ठीक है, बाद में बंद कर दिया Akbar ने इबादत खाना को, है ना। चलिए, तो इबादत खाना समझ में आ गया, एक प्रार्थना स्थल है और जहां पे डिस्कशन के लिए अलग अलग धर्म के लोगों को बुलाया जाता था, किसके द्वारा, Akbar के द्वारा। ये बात आप अच्छे तरीके से समझ गए, ठीक है। फिर जब Akbar को ज्ञान होता है तो वो उसको बाद, बाद में बंद कर देता है और बंद करने के बाद जो आगे हमको समझना था वो आगे लिस्ट में, वो क्या करता है, Akbar मजहर जारी करता है। मजहर, मैं जरा इसको ऊपर करूं, ठीक है। Akbar क्या जारी करता है, मजहर। मैं मजहर का लिख देता हूं, ठीक है, मैं इसको मिटाता हूं और मजहर लिख देता हूं। मजहर जारी करता है Akbar, मजहर। ये मजहर क्या होता है, तो मजहर एक तरीके का ऐसे समझ लो कि अध्यादेश है, अध्यादेश समझ लो, अध्यादेश, पॉलिटी की भाषा में अध्यादेश समझ लो, राजा का अध्यादेश, ठीक है, पॉलिटी की भाषा में समझ लो। था क्या ये अध्यादेश? तो अध्यादेश ये था कि कोई भी ऐसा फैसला जो कि जो न्यायपालिका में, जो उस समय का न्यायपालिका था और उसमें जो भी लोग थे, जैसे अलग-अलग धर्म के लोग थे या फिर न्यायपालिका के जो प्रधान थे, अगर वो नहीं कर पाता है तो उसका फैसला कौन करेगा? राजा करेगा। राजा फैसला करेगा, अंतिम फैसला, ठीक है, राजा फैसला करेगा। और दूसरा, धार्मिक मामलों का फैसला खास करके राजा करेगा। तो जो धार्मिक मामलों का फैसला Akbar करना शुरू किया, धार्मिक मामलों की बात हम कह रहे हैं, ये कहीं ना कहीं Akbar को थोड़ा सा, हालांकि इससे पहले भी और भी बहुत सारे ऐसे Akbar के फैसले थे जो कहीं ना कहीं कट्टरपंथियों को अच्छा नहीं लगा और वो Akbar के खिलाफ में हो गए थे। आपको बता दें कि Akbar के खिलाफ भी फतवा जारी हुआ था, किताबों में लिखी हुई बात हम बता रहे हैं, Akbar के खिलाफ भी फतवा जारी हुआ था। तो आप समझ लीजिए कि वो कितना बड़ा लोग होगा जो Akbar को भी फतवा जारी कर सकता है, जो पूरे भारत का राजा है, महान राजा है। तो ये बात आप समझ लीजिए। तो जो मजहर है वो एक तरीके का अध्यादेश है जो Akbar जारी करता है कि वैसे मामले जो नहीं सुलझाया जा सका है वो उस पर राजा फैसला करेगा अंतिम रूप से, और धार्मिक मामलों में खास करके राजा फैसला करेगा और उसकी फैसला जो है ना, उसकी बातें मान्य होगी। ये एक Akbar का फैसला था जिसको मजहर कहा गया, जिसको मजहर कहा गया। उसके बाद आगे हम देखते हैं आ, क्या बोलते हैं, क्या स्थापना करता है Akbar. तो आगे Akbar स्थापना करता है दीने इलाही। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं दीने इलाही, ठीक है, दीने इलाही ये लिख देता हूं। ये एक एक तरीके का Akbar का नया धर्म था और इस नया धर्म का जो गुरु था या इस नया धर्म का जो ईश्वर था, इस नया धर्म का जो जो सर्वे सर्वा था, वो यहाँ पे सर्वे सर्वा मुझे लिखना इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि मैं किसी धर्म या गुरु शब्द को लिखना या आ, अच्छा नहीं है। सर्वे सर्वा कौन था? Akbar खुद था। Akbar खुद था इस नया धर्म का सर्वे सर्वा दीन इलाही का, जिसमें वो वही सारी बात की गई है जो अशोक के धम्म में कि धन संचय नहीं करना चाहिए, दान देना चाहिए, मृत्यु पे भोज देना चाहिए और और भी बहुत सारी बातें Akbar ने इसमें किया है दीन इलाही में। उसके बाद इसमें एक और क्वेश्चन जो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है कि बीरबल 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 एकमात्र हिंदू राजा था या हिंदू था जिसने इस दीन इलाही को एक्सेप्ट किया। तो एकमात्र एकमात्र हिंदू राजा कह सकते हैं या हिंदू दरबारी, ठीक है, जिसने इसे एक्सेप्ट किया, एकमात्र बीरबल, ठीक है, जिसका नाम क्या था? महेश दास, ओरिजिनल नाम था महेश दास बीरबल का। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है बीरबल को लेकर के, दीन इलाही को कितने किसने एकमात्र हिंदू जिसने एक्सेप्ट किया तो वो बीरबल था, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों ने क्या किया, मजहर की बात कर लिए, दीन इलाही की बात कर लिए। अब बात करते हैं दहसाला यानी आईने दहसाला। तो आईने दहसाला क्या होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं, ध्यान रखिएगा। जो भी बातें मैं यहाँ पे लिखता हूँ आई होप आप लोग रोक करके वीडियो को स्क्रीनशॉट जरूर ले लेंगे, ठीक है। दहसाला, आईने दहसाला भी इसे कहा जाता है। नाम से ही समझ में आ गया होगा, दह दस साल। ये क्या था? तो एक तरीके का भू राजस्व को, भू राजस्व को वसूल करने का, भू राजस्व को वसूल करने का तरीका था, वसूल करने का तरीका था, वसूल करने का, ठीक है, भू राजस्व को। तो इसमें था क्या, दस साल। तो इसमें था क्या कि एक ऐसा नियम बनाया गया कि जमीन को अलग अलग प्रकार में बांटा गया, वो भी बात हम बताएंगे। जमीन को अलग अलग प्रकार में बांटा गया और जमीन के उपज के हिसाब से जो रैयत था और जो उपजाने वाले थे उसके साथ क्या किया गया, एग्रीमेंट किया गया, जिसमें यह कहा गया कि 10 साल, मतलब कि पहले पिछले 10 साल का जमीन के उपज को एक मानक माना गया। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताता हूं, मान के चलो कि ये 2000, सन 2000 है और 2010, ठीक है, 2000 से 2010 के बीच में जो उपज हुई उसका औसत है, उसका औसत मान के चलो कि 100 केजी है, 100 केजी इसका उपज है। एक एग्जाम्पल बताते हैं हम आपको आईने दहसाला समझाने के लिए। तो 10, पिछले 10 साल के उपज का औसत निकल गया, निकल गया ना। जब औसत निकल गया तो अब अगले 10 साल तक, अगले 10 साल तक, 10 साल तक इसी औसत से, इसी औसत से आपको भू राजस्व देना है, इसी औसत से राजस्व देना है, राजस्व देना है, राजस्व देना है, ठीक है। अब या तो आप 110 किलो उपजा ले, 500 किलो उपजा ले, कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो भू राजस्व आपका तय हो गया वो दीजिए, या फिर आप 80 किलो उपजा ले, लेकिन भू राजस्व जो तय हुआ वो दे दीजिए। दरअसल Akbar के बारे में ये कहा जाता है कि वो इतना महान था कि अकाल के समय में, जैसे अकाल आ गया या सूखा आ गया या बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, मतलब कोई भी जो नेचुरल कैलेमिटी होती, तो उस समय में Akbar जो है ना माफ भी कर दिया कर, करता था भू राजस्व को। तो ये जो पूरा का पूरा भू राजस्व था Akbar के समय में, बड़ा किसानों के लिए बड़ा फेवरेबल था, क्योंकि एक तो उपज ज़्यादा होगा तो भी हमसे ज़्यादा नहीं लिया जाएगा, और दूसरा अगर कभी अकाल आ गया या कभी किसी भी तरीके का प्राकृतिक दुर्घटनाएं हो गई तो भी हमारी जो राजस्व है उसको माफ़ कर दिया जाएगा या कम कर दिया। माफ़ करने का मतलब पूर्ण रूप से भी माफ़ हो सकता है या फिर आपके कटौती भी किया जा सकता है, ये भी माफ़ी के अंतर्गत ही आता है। तो आईने दहसाला का ये पॉइंट है।
आईने दहशाला को शुरू किसने किया था, यानी कि किसे कहा जाता है आईने दहशाला की शुरुआत करने वाला, तो वो टोडरमल को कहा जाता है। टोडरमल आईने दहशाला का शुरुआत किया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा जाता है कि इसे टोडरमल की पद्धति भी कहते हैं। इसे किसकी पद्धति कहते हैं? टोडरमल की पद्धति भी कहते हैं आईने दहशाला को। तो ये भी एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बना है, तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा आईने दहशाला को लेकर के, ठीक है। चलिए, तो ये यहाँ पे हमने आईने दहशाला के बारे में बात कर लिया, Akbar के बारे में बात कर लिया, बहुत सारा जो बात हम यहाँ पे लिखे थे, ठीक है ना, समझ में आ गया। तो दीन इलाही मैंने समझा दिया, एक धर्म था जिसके गुरु या जिसके सर्वे सर्वा Akbar थे। दहशाला जो कि टोडरमल का था, जो जमीन जो व्यवस्था थी भू राजस्व वसूल करने का, उसको लेकर के था। मजहर जो कि एक तरीके का अध्यादेश था। इबादत खाना एक तरीके का प्रार्थना स्थल था, जो अलग अलग धर्म के लोगों को बुला करके असत्य की खोज करना। मनसबदारी सैनिकों को अरेंज करने का एक पूरा का पूरा सिस्टम था। हायरार्की एक पूरा का पूरा सिस्टम था। ये सारी बातें मैंने अच्छे तरीके से समझाया है, अच्छे तरीके से मैंने आपको बताया है। एग्जाम का क्वेश्चन अगर आएगा तो इससे बाहर नहीं आएगा, आपसे छूटेगा नहीं, विश्वास रखिए इस बात को। चलिए आगे अब हम लोग बात करते हैं, <clears throat> देखते हैं कि आगे हम लोग ने क्या पढ़ना है। आगे देखते हैं Akbar ने क्या क्या स्मारक बनाया है वो, यानी कि उसके द्वारा निर्मित कुछ इंपॉर्टेंट जो मोन्यूमेंट्स हैं हम उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है monuments built by Akbar, Hindi English दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होंगे हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे, ठीक है। आपको पीडीएफ भी हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा। चलिए, फतेहपुर सिकरी आगरा में, ये बात हमने पहले कर दिया। आगरा का किला का स्थापना किया, आगरा का किला याद रखिएगा, आगरा का जो लाल किला है वो Akbar ने बनवाया था। लाहौर का किला ये भी Akbar ने बनवाया है, ये भी बात याद रखिएगा, लाहौर का किला Akbar ने बनवाया। इलाहाबाद का किला ये भी Akbar ने बनवाया है, ये भी बात आप याद रखिएगा। आप जानते हैं कि इलाहाबाद में उसने अशोक के स्तंभ को ला करके रखवाया भी था, आपने पढ़ा ना अशोक के समय में इलाहाबाद में अशोक का स्तंभ रखवाया था, ये बात मैंने आपको बताया। बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा कहाँ बनवाया तो फतेहपुर सीकरी में, मैंने यहाँ पे फतेहपुर सीकरी लिखा है, फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा बनवाया। और ये था क्या, तो गुजरात के अभियान के बाद, यानी गुजरात विजय के बाद Akbar ने बुलंद दरवाजा बनवाया था, एक विजय द्वार था ये विजय द्वार। किस पे विजय था? गुजरात पे। कहते हैं कि गुजरात विजय Akbar के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था, किस लिए? क्योंकि एक ऐसा विजय था कि Akbar जो है ना आगरा से गुजरात कुछ ही दिनों में पहुंच जाता है। और कहते हैं कि घोड़ा बदलते गया लेकिन Akbar कहीं नहीं रुका। मतलब ये कहते हैं कि घोड़ा थक जाता था तो Akbar घोड़ा बदल लेता था, लेकिन खुद नहीं रुका कहीं भी। और जितनी तेजी सोचते थे दुश्मन उससे दुगने तेजी से Akbar वहां पहुंचा और उस अभियान अभियान को अपना अंजाम दिया। तो ये Akbar के जीवन का बड़ा प्रमुख अभियान था, बहुत प्रमुख अभियान था। अब आप बोलेंगे सर घोड़ा थक गया तो घोड़ा साथ में लेके, तो दो तीन तरीके का होता है। एक होता है कि घोड़ा को साथ में लेकर के चलना खाली, ताकि घोड़ा थके, दूसरा घोड़ा थके तो दूसरे पे हम बैठ जाए। और दूसरा होता है कि चूंकि Akbar का पूरे भारत पे शासन था तो जिस भी जगह से वो गुजरता था वहां पर जो उसके मनसबदार थे, जो उसके मनसब जो आपने पढ़ा, जो जागीरदार थे, वो घोड़ा तैयार करके रखते थे, रसद तैयार करके, जिसको रसद कहा जाता था। तो रसद तैयार करके रखते थे जिसमें खाना, घोड़ा, जो भी चीज़ें की कमी होती सब तैयार रखते थे। और Akbar वहाँ पहुँचना है, उसको वो उस रसद को लेना है और आगे बढ़ जाना है अपने सैनिकों के साथ। तो ये चीज़ें आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है। चलिए, सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में है, सलीम चिश्ती का मकबरा। अब जरा सलीम चिश्ती के बारे में बता दें, सलीम चिश्ती कौन थे, बड़ा इंपॉर्टेंट है सलीम चिश्ती। सलीम चिश्ती सूफी संत थे, ये याद रखिएगा, सूफी संत थे। और आपको हम बता दें कि सूफियों का सिलसिला है, जैसे चिश्ती सिलसिला है, सुहरावर्दी है, नक्शबंदी है। नक्शबंदी सिलसिला जो है ना औरंगजेब मानता था, बहुत कट्टर सिलसिला है। नक्शबंदी है और सुहरावर्दी मैंने बताया, चिश्ती बताया मैंने, उसके बाद और फिरदौसी सिलसिला है जो बिहार में बहुत इंपॉर्टेंट था, फिरदौसी सिलसिला। तो बहुत सारे सिलसिले हैं, उसी में एक चिश्ती सिलसिला है जो भारत में जो सिलसिले की शुरुआत किया था वो चिश्तियों ने ही किया था। और चिश्ती सिलसिले की भी शुरुआत भारत में मोइनुद्दीन चिश्ती ने किया था, जिनका जो पूरा का पूरा अजमेर, जिसको बोलते हैं ना अजमेर वाले बाबा या अजमेर ख्वाजा अजमेरी या फिर गरीब नवाज, जो भी शब्द आप प्रयोग करते हैं या आप सुन रहे होते हैं, वो मोइनुद्दीन चिश्ती उनका नाम है ओरिजिनली, जिनने चिश्ती सिलसिले की शुरुआत भारत में किया था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, अपने कॉपी में इसको लिख ही लेना बेटा, छोड़ना नहीं, याद कह देते हैं। तो चिश्ती सिलसिले की शुरुआत मोइनुद्दीन चिश्ती ने किया था अजमेर से, ठीक है ना, जहां पे उनका पूरा का पूरा मकबरा और पूरी पूरी कहानी बनी हुई है, आप जानते हैं। एक दूसरी बात यहाँ पे उसी चिश्ती सिलसिले के सलीम चिश्ती थे, सलीम चिश्ती उसी चिश्ती सिलसिले के, तो एक सूफी संत थे, ठीक है। और कहते हैं कि Akbar को आ, संतान नहीं हो रहा था, Akbar को बच्चा नहीं हो रहा था, तो सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से, इनके आशीर्वाद से जन्म लिया था एक संतान जिसका नाम था, जिसका नाम Akbar ने रखा सलीम के नाम पे ही सलीम, सलीम। अब सलीम आप समझ गए होंगे जो Akbar का बेटा है और अनारकली के चक्कर में Akbar से विद्रोह कर देता है। बताओ इतना बड़ा साम्राज्य है, एक अनारकली के चक्कर में विद्रोह कर देता है, कैसा बेवकूफ था, हमको तो समझ में नहीं आता, इतना इतना बेवकूफ भी लोग हुए हैं क्या, हुए होंगे क्या पता। लेकिन यही सलीम आगे चल करके जहांगीर बनता है। क्या बनता है? जहांगीर बनता है। और आपके इतिहास के किताबों में, अब इतिहास कैसे लिखा गया है हम उस पर बात नहीं करेंगे, लेकिन आपके इतिहास के किताबों में अनारकली का जिक्र नहीं है, खास करके सरकारी इतिहास के किताबों में। लेकिन आपके जो चैन टीवी वाले और जो आपके आ, क्या बोलते हैं सिनेमा वाले, ये लोग जो है ना बड़ा जोधाबाई, अनारकली, जिसकी जिक्र हमारे किताबों में नहीं है, उनका जिक्र सबसे ज़्यादा करता है। और जोधाबाई का अगर जिक्र किसी के साथ है तो वो जहांगीर के साथ है। आपके एनसीईआरटी में सतीश चंद्रा जी ने लिखा है, ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी पलट के देख लीजिएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो सलीम चिश्ती हमको लगता है समझ में आ गया कि सलीम चिश्ती कौन थे, सूफी संत थे। इनके आशीर्वाद से एक लड़का पैदा होता है, उसका नाम सलीम रखता है, जो आगे चल करके जहांगीर के नाम से भारत पे शासन करता है या जहांगीर के नाम से मुगल सम्राट बनता है। चलिए आगे, बीरबल का महल, बीरबल का महल कहाँ है? फतेहपुर सीकरी में है। तानसेन का मकबरा या महल कहाँ है? ग्वालियर में है। ये क्वेश्चन एग्जाम का है, तानसेन वाला कितनी बार क्वेश्चन पूछा है। Akbar का मकबरा, हमने Akbar के मकबरा के बारे में पहले ही बताया कि Akbar ने अपने जिंदा रहते ही Akbar का मकबरा बनवा लिया था, जो कहाँ है? सिकंदरा में है। सिकंदरा कहाँ है? आगरा के पास। तो ये पॉइंट आप अच्छे तरीके से देखिए और मैं आपको सबके मकबरा और सबके पॉइंट्स को भी दिखाने की कोशिश करता हूं, यहाँ पे ध्यान रखिएगा आप लोग। देखिए ये आपका है बुलंद दरवाजा, यह है सलीम चिश्ती का मकबरा, दिख रहा है ना सलीम चिश्ती का मकबरा। आगे देख देखेंगे आप तानसेन का महल, दिख गया तानसेन का महल, बीरबल का महल, ठीक है, दिख गया ग्वालियर वाले। उसके बाद Akbar का मकबरा जो सिकंदरा में है, आगरा का किला, लाहौर का किला, दिख रहा है ना। ये सब Akbar के द्वारा बनवाया गया इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट्स है जो एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, बुलंद दरवाजा जो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में, सलीम चिश्ती का मकबरा, तानसेन, बीरबल, Akbar, आगरा, लाहौर, देख लिया। चलो आगे बढ़ते हैं, अच्छा से देख लो, तुम में से कोई भी बनवाना, जब बड़ा ऑफिसर बन जाना तो बनवा लेना एक आध, ऐसा ही नहीं करना बेटा, क्या करोगे, पैसा वैसा का बहुत काम है आजकल, है ना, जानते हो, धन सब कुछ हो गया है आज के जीवन में, एवरीथिंग। चलिए आगे बात करते हैं, Akbar के द्वारा दी गई उपाधियां, जो Akbar ने कुछ उपाधियां दी थी उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जगत गुरु की उपाधि दिया था हरि विजय सूरी को Akbar ने। हरि विजय सूरी जो जैन धर्म मानने वाले थे, ध्यान रखिएगा, हरि विजय सूरी को जगत गुरु, ये क्वेश्चन एग्जाम। अच्छा, जो भी लिखा हूं मैंने, ये बात मैं पहले ही बताया, वही बता रहा हूँ, जो भी नोट्स में आपके ऐड है ना, और जो एनसीआर जो आपको पीडीएफ मिलेगा उसमें सारे में एग्जाम का क्वेश्चन है बेटा, सब में वो एग्जाम के क्वेश्चन ही मैंने डाले हैं, ये भी बात याद रखिएगा। मतलब फालतू तरह के कोई एक भी चीज़ नहीं डाला है, वो किसी न किसी किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। फालतू तरीके की बातें डालेंगे तो आपके पास पढ़ने के लिए बहुत है और वो आप उसको कर नहीं पाएंगे, तो इस वजह से आप उसको ध्यान में रखिएगा। तो जरी कलम की उपाधि मोहम्मद हुसैन को साहित्य से, श्री कलम की उपाधि अब्दुल समद साहित्य से, वो अब्दुल समद, अब्दुल समद वो था, आ, क्या बोलते हैं, पेंट पेंटिंग वाला जो था ना, वो जहाँ Humayun के पास था। राजकवि फैजी है साहित्य से, कवि प्रिय बीरबल है साहित्य से, याद रखिएगा। अकबरनामा किसने लिखा? अबुल फजल ने। आईने अकबरी अबुल फजल ने। मुख्तखब उपतवारिख बदायूनी ने लिखा है। बदायूनी, बदायूनी को Akbar बिल्कुल पसंद नहीं था, पता नहीं क्यों। दरअसल बदायूनी एक कट्टर तरीके का शायद राइटर था और Akbar इसको बिल्कुल पसंद नहीं, क्योंकि Akbar के जो कार्य प्रणाली थे वो उदार था। शायद ये एक वजह एनसीईआरटी वगैरह में लिखा जाता है, वो बातें जो मैंने अपनी यूपीएससी की तैयारी के दौरान, तो बदायूनी तवारीख ने लिखा था बदायूनी। तबकाते अकबरी ख्वाजा निज़ामुद्दीन अहमद बख्श, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेते हैं और ये गलती कर जाते हैं, पता है क्यों? क्योंकि तबकाते अकबरी और आईने अकबरी में बच्चे वो नहीं कर पाते हैं, बाइफर्केट नहीं कर पाते हैं और अबुल फजल को टिक कर लेते हैं। तो अबुल फजल टिक किया बेटा तो फिर सब गड़बड़ हो जाएगा। तो खोपड़िया में अबुल फजल से दो नाम खुशा लो, दो किताब का नाम अकबरनामा और आईने अकबरी, ठीक है। और ये जो निज़ामुद्दीन अहमद बख्श है, इनके लिए आप आप तबकाते अकबरी का नाम अपने खोपड़िया में ऐड कर लो, ठीक है ना। चलिए, तो ये कुछ जो उपाधियां थी इसको भी अपने खोपड़ी में बैठा लो, एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, बना है कितने बार, ध्यान में आप रखेंगे। चलिए, तो Akbar के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी बातें की, बहुत सारे, और यहाँ Babur से लेकर के Akbar की बात हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि हम इस वीडियो को यहाँ पे रोकते हैं और अगले वीडियो में हम जहांगीर से लेकर के औरंगजेब तक की बात कर लेंगे, क्योंकि चूंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा तो फिर आपके लिए परेशानी हो जाएगा अगर तीन घंटे का वीडियो हो गया तो। तो जहांगीर से लेकर के औरंगजेब की बात हम लोग दूसरे लेक्चर में कर लेंगे। आज हम इसको यहाँ पर रोकते हैं। एग्जाम का क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए अच्छे तरीके से और ज़रूर सॉल्व होगा, मेरा पूरा विश्वास है कि एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व होगा। और आप कमेंट कीजिए, कमेंट नहीं करते हैं, एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व हो तो भी कमेंट कीजिए, ना सॉल्व हो तो उस क्वेश्चन को लिख के कमेंट करो। अच्छा, कमेंट जब करो तो क्वेश्चन को लिख के कमेंट करो, ठीक है। बड़े इत्मीनान, देखो पढ़ाई बड़े इत्मीनान की चीज़ है, जल्दबाजी की चीज़ नहीं है। और मैं तो कहता हूँ कि सिर्फ एक घंटा आप हमें दें, मतलब इस वीडियो को जो भी आप देखते हैं उसके बाद करंट जीएस को सिर्फ एक घंटा दे, बाकी 24 घंटे में आप बांट लेना अलग अलग सब्जेक्टों को, तीन चार चार पाँच पाँच घंटे, तीन घंटे, दो घंटे, सात आठ घंटे ज़्यादा तो आप पढ़ भी नहीं पाएंगे और पढ़ना भी नहीं चाहिए। इससे ज़्यादा पढ़ेंगे तो आप नहीं कर पाएंगे, आपका सिलेक्शन नहीं हो। ज़्यादा पढ़ने वाला का सिलेक्शन नहीं होता है, ज़्यादा पढ़ने वाला का सिलेक्शन नहीं होता है। अगर ज़्यादा पढ़ने वाला का सिलेक्शन होता है तो सब पीएचडी वाला जो भाई साहब है वो सब यूपीएससी किए हुए होते हैं, ज़्यादा पढ़ने वाला का सिलेक्शन नहीं होता, ठीक है। तो आप सात आठ घंटा ही पढ़ें, वो काफ़ी है, और एक घंटा सिर्फ जीएस को दीजिए। को मैं पढ़ा दूँ उसके बाद क्वेश्चन आंसर लगाने में समय दीजिए ना, क्वेश्चन आंसर से रिवीजन कीजिए, दोबारा सुन के नहीं, क्वेश्चन आंसर से रिवीजन कीजिए और फिर एक बार नोट्स देख लीजिए, ठीक है। Thank you.